नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका NDC निःशुल्क क्लासेस में और अभिनंदन है आप सभी का। आप में से बहुत से साथी जो हैं, हो सकता है इस टेलीग्राम चैनल पर, इस यूट्यूब चैनल पर नए होंगे, तो उन्हें आज जैसा कि पूर्व से सूचना है कि सेट राज्य पात्रता परीक्षा द्वितीय पेपर हिंदी की जो क्लासेस हैं वो स्टार्ट हो रही है। फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा विचार ये था कि 30 टेस्ट पेपर सीरीज करवाएं सिलेबस के अकॉर्डिंग, जैसा कि मैंने Second Grade और ग्रेड थर्ड में पहले करवाई थी। लेकिन बहुत से स्टूडेंट्स का ये है कि सर कोर्स करवा दो, रिटर्न में करवा दो, नोट्स नहीं है, बहुत सी दिक्कतें आती है, मैं जानता भी हूं, और दिक्कत इतनी भयंकर आती है आप लोगों को, और सही समय पर सचेत भी नहीं होते, फिर लास्ट समय होते हैं सर ये पार्ट नहीं मिल रहा, वो पार्ट नहीं मिल रहा। सबसे पहले मेरा आपसे यही कहना है कि इस पूरे सेट का, नेट का फर्स्ट पेपर का सिलेबस जो है टेलीग्राम चैनल पर मैंने अपलोड कर रखा है, और जो नेट का जो है वो भी सिलेबस सेम है, हिंदी का भी मैं अपलोड कर दूंगा। सबसे पहले आप सिलेबस का प्रिंट निकलवाएं। इसके अलावा मैं आपको इससे भी इंपॉर्टेंट जानकारी ये देना चाहता हूं कि ये क्लासेस न केवल Second Grade, न केवल फर्स्ट ग्रेड, न केवल सेट, बल्कि नेट के लिए, सबके लिए इंपॉर्टेंट है। क्योंकि हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो क्या पढ़ने जा रहे हैं, हिंदी साहित्य का इतिहास। ये हिंदी साहित्य के इतिहास की मतलब एक तरह से पूरी कवरिंग करते हुए पढ़ाया जाएगा आपको। साथ में इस बार पूरा क्रमबद्ध कोर्स चलेगा, ए टू जेड आपको पूरा सिलेबस जो है, मतलब फर्स्ट ग्रेड में जो भी आता है, Second Grade में जो भी है, Second Grade में तो बहुत कम मैटर आता है, स्कूल व्याख्याता में बहुत बढ़िया साहित्य आता है, तो वो भी इसके साथ साथ मैं आपको कवर करवाऊंगा। ये क्लासेस जून तक चलेगी। कब तक चलेगी? जून तक। क्यों सर? जून में नेट का एग्जाम है, तब तक ये क्लासेस कंटिन्यू चलेगी। आपको यही कहना चाहता हूं कि जिस हिसाब से मैं टॉपिक वाइज सिलेबस कराऊं उसी हिसाब से आपके टेस्ट लेंगे, ताकि साथ साथ मैं, मैंने ही टॉपिक पढ़ाया और मैं ही टेस्ट लूंगा, तो आप खुद मूल्यांकन करते रहेंगे कि किस प्रकार। तो टेस्ट कैसे लेना है, क्या लेना है, वो अगले वीडियो में मैं जरूर बताऊंगा आपको। फिलहाल जो second grade, first grade, schoollecturer, collagelecturer, SET, NET की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स हैं वो यहां जुड़ें और, और भी साथियों को जुड़ें। बहुत बढ़िया कंपटीशन होगा तो बहुत आनंद भी आएगा। और आज की इस क्लास में आप देखेंगे कि हम किस प्रकार से पढ़ते हैं और साहित्य को पढ़ने का तरीका क्या होता है। आप सभी जानते हैं कि साहित्य के लिए वर्णानुक्रम पद्धति, विधेयवादी पद्धति, मार्क्सवाद पर आधारित पद्धति, अनेक पद्धतियां आई, लेकिन सबसे टॉप पद्धति कौन सी मानी गई? विधेयवादी पद्धति। यानी सबके पढ़ने का तरीका अलग अलग था, लेकिन रामचंद्र शुक्ल द्वारा जो विधेयवादी पद्धति अपनाई गई वो अमर हो गई। यूं ही कहना चाहते हैं ना हम लोग। तो वैसे ही साहित्य पढ़ने के तरीके होते हैं, साहित्य के नोट्स बनाने के तरीके होते हैं, लेकिन हम लोग क्या है, ज्यादा मैटर के चक्कर में फलानी कोचिंग के नोट्स ले लिया, फलानी कोचिंग के नोट्स ले लिए, या कोई मान लो पांडित्य प्रदर्शन जो होता है उसमें हम लोग डरते हैं, अरे यार ऐसा भी आता है, इतना आता है, इससे कोई मैटर नहीं करता। आपको साहित्य में सार सार गई रहे थोथा दही उड़ाए, क्लियर बात है। आपको साहित्य में वो आना चाहिए जो 75% हर पेपर में आता है, और मैं आपको वो तैयारी करवाऊंगा जो 75% तो सब बच्चों को आता है, लेकिन आपको भी आएगा, लेकिन साथ में 10% ऐसा करवाऊंगा जो और किसी को नहीं आता, सिर्फ आपको ही आने लगेगा, तभी जाकर तैयारी बढ़िया होगी। दूसरी बात, अभी आज की इस क्लास के बाद में अभी एक दो छब्बीस तारीख तक, आज जैसे 19 तारीख तो हो चुकी है, 26 तारीख तक जो क्लास है वो एक दिन छोड़ के एक दिन आएगी, या मान लो बीच में बंक, रीजन ग्रेड थर्ड का एग्जाम है तो अभी पूरा ध्यान उस पर है, तो एक रेगुलरिटी नहीं रहेगी, दो तीन दिन में दो तीन क्लास दूंगा मैं आपको। ये सिर्फ डेमो के लिए है, आपको अच्छा लगे तो आप सब्सक्राइब कीजिए और कंटिन्यू जुड़े रहिए। अच्छा नहीं लगे तो आप मुझे कमी बताएं कि सर इसको इस तरह से कीजिए, सही लगी आपकी बात तो मैं अपनाऊंगा, अदरवाइज मैं इसी शेड्यूल से पढ़ाऊंगा। तो 26 तक तो इसी तरह चलेगा, उसके बाद दिन में दो दो तीन तीन क्लासेस भी अगर देनी होगी तो मैं जरूर दूंगा। तो अब हम आज स्टार्ट करते हैं मां सरस्वती का नाम लेकर वंदे वाणी विनायक को। बिल्कुल रामचरितमानस के अंदर भी सबसे पहले मां सरस्वती की आराधना की गई है, उसके बाद श्री गणेश जी की आराधना की गई है। तो हम विद्या की देवी मां सरस्वती की आराधना करते हैं कि हे मां, अब की टेर मारी है, अर्थात अब की बारी मारी है। चलिए दोस्तों, तो देखिए किस प्रकार से हम साहित्य की स्टार्टिंग करते हैं। सबसे पहले जब हम हिंदी साहित्य के इतिहास की शुरुआत करते हैं तो हमें विद्वान नहीं बनना, सबसे पहले हम इतिहास की परिभाषा जानते हैं। किसकी परिभाषा जानते हैं? इतिहास की परिभाषा। आपको मैं सारे नोट्स भी दूंगा, कैसे दूंगा, कब दूंगा, टेस्ट सीरीज क्या दूंगा, मैं एक दो तीन तीन वीडियोस के अंदर पूरा आपको खेल समझा दूंगा किस तरह से आपको क्या करना है। और मारवाड़ी में क्या मतलब वो कहने के हापा डापा चूक कौन होना है, समझ गया नहीं बात आपने? मैं राजस्थानी, हाँ प्योर राजस्थानी बात कर रहे हैं, डापा चूक कौन होना, एकदम यहाँ मतलब इधर का ही ले लूं उधर का ही ले लूं, रिलैक्स होकर तैयारी करोगे साहित्य में तो जून तक कंटिन्यू पढ़ाऊंगा, बहुत बढ़िया पढ़ाऊंगा। देखिए सबसे पहले इतिहास के बारे में हम जानते हैं कि अतीत के तथ्यों का वर्णन विश्लेषण जो काल क्रमानुसार, जो काल क्रमानुसार किया गया हो वो इतिहास कहलाता है। भाई इतिहास क्या, इति धन हास, जो अब तक हो चुका है वही इतिहास। लेकिन केवल मतलब पहले पृथ्वीराज चौहान के बारे में बता दिया, फिर अपन चले गए चंद्रगुप्त मौर्य की तरफ चले गए, फिर वापस आ गए महाराणा प्रताप की तरफ, फिर कहीं हो, तो ये इतिहास नहीं है। समझ रहे हो बात? कबीर का बता दिया, फिर केशव का बता दिया, फिर केदारनाथ का बता दिया, फिर चंद्रप्रतापी का बता दिया, ये इतिहास नहीं है। इतिहास क्या होता है? अतीत के तथ्य जरूर हैं, लेकिन उनका वर्णन विश्लेषण जो काल क्रमानुसार हो, मतलब सिस्टम से हो, टाइम एकदम तिथि के अनुसार हो, वही इतिहास होता है। तो फिर साहित्य क्या होता है? मनुष्य के सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन का विश्लेषण ही साहित्य कहलाता है। कि जो मनुष्य है उसका साहित्यिक और सामाजिक जो सांस्कृतिक और सामाजिक जो जीवन है उसका विश्लेषण करना, उसको इतिहास से जोड़ना, परिस्थिति, तात्कालीन परिस्थितियां जो आप एक शब्द पढ़ते हो उसको इतिहास से जोड़ना साहित्य का इतिहास कहलाता है। यानी इसमें हम साहित्य की रचनाओं का अध्ययन ऐतिहासिक दृष्टिकोण से करते हैं। भाई हम साहित्य के इतिहास में क्या करते हैं? साहित्य तो होता है मनुष्य के सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन का विश्लेषण, वही साहित्य है। लेकिन साहित्य का इतिहास क्या होता है? साहित्य की जो रचनाएं हम आप पढ़ते हो उन्हें ऐतिहासिक दृष्टिकोण से जो है वो उनका बखान करना। जैसे हमें जो भी रचनाएं मिली हम उसको ऐतिहासिक काल की दृष्टि से अगर क्रमबद्ध रखेंगे तो वो हिंदी साहित्य का इतिहास कहलाएगा। अब देखो दोस्तों, इतिहास की जो परिभाषाएं आप पढ़ते हो और पेपर में सबसे ज्यादा परिभाषाओं आने के चांसेस रहते हैं, वो ये चार परिभाषाएं हैं। इनको याद ऐसे याद नहीं होती कभी भी कोई भी परिभाषा, याद करने की एक ट्रिक होती है, ठीक है। सबसे पहले परिभाषा क्या है कि इतिहास एक दर्शन है। क्या है? इतिहास एक दर्शन है जो दृष्टांतों के माध्यम से शिक्षा प्रदान करता है। इतिहास क्या है? एक दर्शन है जो दृष्टांतों के माध्यम से शिक्षा प्रदान करता है। अब इस परिभाषा को कैसे याद करोगे? ये कॉर्लाइल की परिभाषा है, तो आप इसको याद कैसे करोगे? कर ले दर्शन, कर ले दर्शन, कर ले दर्शन, कॉर्लाइल दर्शन, कर ले दर्शन। ये हो गई आपको एक परिभाषा याद। अब आपके दिमाग में यह रहेगा कि दर्शन शब्द कर ले दर्शन, कॉर्लाइल दर्शन, कर ले दर्शन, कॉर्लाइल दर्शन, आया कि नहीं आया? इस तरह से। आगे देखिए वीको क्या कहता है कि इसका संबंध न केवल अतीत से है बल्कि इसका संबंध तो वर्तमान से भी है। इसका संबंध केवल अतीत से नहीं है बल्कि इसका संबंध तो वर्तमान से भी है। आपने एक एडवर्टीजमेंट देखा होगा, हम लोग समकक्षी हैं एज के अंदर, कुछ छोटे होंगे कुछ बड़े भी होंगे, तो हमने एक एडवर्टीजमेंट देखा होगा, दूरदर्शन पर आता था कि वीको वज्रदंती, आता था कि नहीं आता था वीको वज्रदंती? तो वीको वज्रदंती नहीं है यहां पर, यहां पर क्या है? वीको वर्तमान है। क्या है? वीको वर्तमान है। तो आप इसको यूं याद रख सकते हो कि इसका संबंध न केवल अतीत से है बल्कि किससे है? वर्तमान से भी है। इसका संबंध न केवल अतीत से है बल्कि वर्तमान से भी है। याद रखें ये बेस्ट तरीका है। तो वीको वर्तमान कर ले दर्शन, वीको वर्तमान कर ले दर्शन। उसके बाद आप देखिए कि कांत क्या है, कांत की परिभाषा। मैं समय वेस्ट करने में विश्वास नहीं रखूंगा, कंटिन्यू चलेंगे क्योंकि हमारा सिलेबस बहुत विस्तृत है और इस बार हम इस तरीके से सिलेबस करेंगे कि असिस्टेंट प्रोफेसर के अंदर भी जो मैटर आया हुआ है उसको भी मैं एनालिसिस करके आपको बराबर वो चीजें भी इसमें डालता रहूंगा, ताकि आगे आने वाली Schoollecturer भर्ती चाहे यूपी की हो, एमपी की हो, हरियाणा की हो, किसी की भी हो, हर चीज में, यानी मैं साहित्य अभी एक परिभाषा बताऊंगा, मैं आपको बहुत बढ़िया परिभाषा बताऊंगा, अभी मिश्र बंधु की परिभाषा बताऊंगी, वो परिभाषा आपके, आपके और मेरे बीच में काम आएगी, कैसे आएगी बताऊंगा।
तो देखिए दोस्तों, सृष्टि का बाह्य विकास प्रकृति के आंतरिक विकास प्रक्रिया का प्रतिबिंब मात्र मात्र है। क्या कहता है कांत कि जो सृष्टि का जो बाह्य विकास है वो प्रकृति की आंतरिक विकास प्रक्रिया का क्या है, प्रतिबिंब मात्र है। मन एक बात बताओ, मारवाड़ी में एक बात बताओ कि आपा मुंडो देखा यानी शकल देखा, क्यों देखा, कांच में देखा, क्यों देखा, क्या कांच में देखा पट्टा भवा कौन भवा, है ना। तो प्रतिबिंब जो अगर देखना है तो वो कहां देखोगे, कांच में देखोगे। तो अब देख लीजिए, कर ले दर्शन वीक को वर्तमान कांच में प्रतिबिंब देखा, कांत में प्रतिबिंब देखा, कांत में प्रतिबिंब देखा। तो ये लीजिए साहब, हमें एक परिभाषा और याद हो गई। क्या याद हो गई? कांत में प्रतिबिंब। क्या याद हो गई? कांत में प्रतिबिंब देखा, हो गया याद। आगे चलते हैं, हीगल। हीगल देखिए, हीगल क्या कहता है, इतिहास केवल घटनाओं का अन्वेषण संकलन मात्र नहीं है, बल्कि उसके भीतर कार्य कारण श्रृंखला विद्यमान है। मैं साहित्य को इस दृष्टि से पढ़ाने का पक्षपाती हूं कि साहित्य एक बार पढ़ लिया जाए तो उसके बाद में हमें रटना ना पड़े। लिंक करके ऐसा सेट करेंगे साहित्य को कि उसके बाद हमें वापस रटना नहीं पड़ेगा। एक चीज याद आई तो सारी चीजें याद आएगी। और आप बिना पढ़े भी किसी एग्जाम में बैठो तो 75% से ऊपर रहो, इतना हम साहित्य तैयार करेंगे। इतिहास केवल एक घटनाओं का अन्वेषण संकलन मात्र नहीं है, बल्कि उसके भीतर कार्य कारण श्रृंखला विद्यमान है। अब देखो कैसे याद होता है, कर ले दर्शन वी को वर्तमान कांत प्रतिबिंब हीगल कार्य कारण श्रृंखला। हीगल का जोड़ दिया हमने कार्य कारण श्रृंखला से, किससे जोड़ दिया हमने? हीगल को जोड़ दिया कार्य कारण श्रृंखला। अब देखिए चारों की चारों परिभाषा हमें याद हो गई और हमारे दिमाग पर बिल्कुल भी लोड नहीं पड़ा। ये होता है याद करने का तरीका। तो ये पढ़ लिया हमने हीगल। उसके बाद चलते हैं आगे। तो उम्मीद करता हूं आपको याद आ रहा होगा, आनंद आ रहा होगा। देखिए मतलब मैं साहित्य को इतना शानदार और शॉर्ट नोट्स के रूप में लेकर आया हूं कि आपको देखते ही आनंद आ जाएगा। तो देखिए ये क्या कहता है, अतः इतिहास का संबंध अतीत से होता है, इसमें केवल वास्तविक या यथार्थ घटनाओं को, वास्तविक या यथार्थ घटनाओं को समावेश किया जाता है। ठीक है, नॉर्मल सी परिभाषा है, हमारे पेपर के लिए काम की नहीं है। अब देखिए इतिहास का भारतीय दृष्टिकोण क्या है, इतिहास का भारतीय दृष्टिकोण क्या कहता है। देखिए इतिहास का जो भारतीय दृष्टिकोण है वो आदर्शवादी है, वो आध्यात्मिक है। मैं इसको साहित्य की दृष्टि से नहीं, मैं अपने हिसाब से बताऊंगा। आप छोटा सा एग्जाम्पल लीजिए, मैं आपको एक अपने आसपास के एग्जाम्पल बताता हूं। आप देखिए ये कह रहा है इतिहास का दृष्टिकोण जो है, भारतीय दृष्टिकोण, वो आदर्शवादी है। आप देखिए अपने रामचरितमानस है, महाभारत है, श्रीमद् भागवत है, ठीक है, इसी तरह से चाहे मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा लिखित पद्मावत है, ठीक है, कोई भी ग्रंथ उठा लीजिए, हमारे हर ग्रंथ में एक आदर्श होता है। क्या होता है? आदर्श होता है। और हम कहीं ना कहीं जब भी मतलब कठिन परिस्थितियों में फंसते हैं तब हम किसकी ओर प्रवृत्त होते हैं? अध्यात्म की ओर प्रवृत्त होते हैं। तो हमारा दृष्टिकोण आदर्शवादी और अध्यात्म है। अच्छा चलो छोड़ो, अपने थोड़ा मूवीज पे आते हैं। जो मूवीज है अपनी, पुरानी जितनी भी मूवीज उठा लो, अपन का एक हीरो हुआ है, एक फिल्म में हीरो हुआ है और वो जठे भी मतलब जनता रो दुख दर्द दूर करे, खुद कष्ट सेवे, एक आदर्श होता है जिसको हम बोलते हैं हीरो, ठीक है। वहीं पाश्चात्य दृष्टिकोण जो होता है वो क्या होता है, यथार्थवादी होता है। वास्तव में यथार्थ क्या, जो घटित हो रहा है सिर्फ वही बताया जा रहा है। अब आप मुझे देखो, यथार्थवादी तो बहुत ही खतरनाक होता है। जैसे वर्तमान में इंग्लिश मूवीज जो होती है, ठीक है, वो भी कहीं कहीं ना कहीं आदर्शवादी है, लेकिन आदर्शवाद वहां नाम मात्र है, उनमें पता ही नहीं चलता है। कई बार तो आप पिक्चर देखते हो, जैसे आप, जैसे आपने देखी होगी वो डायनासोर वाली तीन चार मूवीज देखी होगी, कई अजगर वाली है, किसी में ब्लू वेल है, है ना। उसमें एक ग्रुप होता है, वो जाता है और एक वो नाश्ता बनाते रहते हैं, वो जो अजगर होता है वो नाश्ता खाते खाते लास्ट में जो बच गया वो हीरो है, पता ही नहीं चलता कौन आदर्श है, है ना। और अध्यात्म तो वहां नाम मात्र का ही नहीं है। क्यों? क्योंकि वो कैसे हैं, यथार्थवादी दृष्टिकोण है। अब आपको जिंदगी भर याद रहेगा। वैसे आप में से बहुत से अनुभवी बैठे हैं मेरे सामने, तो उनको तो याद है। इतिहास के पिता जैसे कि जानते हैं आप हेरोडोटस कहलाते हैं, उन्हें इतिहास का पिता कहा जाता है। इतिहास का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो इतिहास का शाब्दिक अर्थ होता है ऐसा ही था। क्या था? ऐसा ही था या ऐसा ही हुआ। भाई इतिहास क्या कहता है? इतिहास यानी ऐसा ही घटित हुआ था जैसा मैं बता रहा हूं। तो अब यह बताने के लिए आपको तिथिवार और क्रमानुसार जो है संकलन करना होगा। फिर आते हैं यूनानी इतिहासकार। यूनानी इतिहासकार के अनुसार इतिहास के चार लक्षण बताए गए हैं। भाई जो इतिहास है उसके कितने लक्षण बताए हैं? चार लक्षण बताए हैं। इतिहास के कितने लक्षण बताए? चार लक्षण। क्या क्या बताए हैं चलिए देखते हैं। तो आप देखिए इतिहास के चार लक्षण में पहला बताया कि भाई इतिहास वैज्ञानिक विद्या है क्योंकि इसकी पद्धति क्या है? आलोचना। तो अब मान लो प्रश्न आया कि निम्न में से इतिहास की विशेषता नहीं, तो इतिहास क्या एक वैज्ञानिक विधा है, और वैज्ञानिक विधा है ये किस, इस बात का सबूत क्या है? क्योंकि उसकी पद्धति कैसी होती है, आलोचनात्मक पद्धति में इतिहास लिखा जाता है। दूसरा, इतिहास सदैव मानव जाति से संबंधित होता है। क्या आपने कभी देखा है कि जो इतिहास है वो पशुओं का भी इतिहास लिखा गया? आपने कभी नहीं देखा होगा। इतिहास कभी भी पशुओं का नहीं लिखा जाता है ना। इतिहास हमेशा मनुष्य जाति का ही लिखा जाता है। यह तथ्य और निष्कर्ष, भाई इस इतिहास के जो तथ्य और निष्कर्ष होते हैं वो प्रमाण पर आधारित होते हैं। बिल्कुल, अगर प्रमाण नहीं है तो हम कुछ भी नहीं मानेंगे। हमारे पास प्रमाण होना चाहिए कि भाई ये बात इस वक्त की है, तभी हम मानेंगे। दूसरा, आ, ये मितीत नहीं है, अतीत लिखा हुआ है यहां पर। क्या लिखा हुआ है? अतीत के आलोक में भविष्य पर प्रकाश डालता है। बिल्कुल, इतिहास हमें भूतकाल में जो घटित हुआ उसके आधार पर हमें भविष्य सुरक्षित करने के लिए प्रेरित करता है। इतिहास अतीत के आलोक में भविष्य पर प्रकाश डालता है। कौन कहता हमें याद नहीं होता? हमें चीज याद होती है, हमें चीज, हर चीज याद होती है, सिस्टम से करवाया जाना चाहिए।
फिर उसके बाद आए फ्रेंच विद्वान। क्या है? फ्रेंच विद्वान। फ्रेंच विद्वान जिनका नाम है तेन। क्या नाम है जिनका? तेन। फ्रेंच विद्वान का नाम क्या है? तेन। तेन जो शुक्ल जो था, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, मैं था नहीं, गलत बोला मैंने, माफी चाहता हूं और मैं बोलता भी नहीं हूं। जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल थे, उन्होंने वो सर्वाधिक तेन से ही प्रभावित थे, क्योंकि सबसे पहले तेन ने ही विधेयवादी पद्धति अपनाई थी। सबसे पहले तेन ने ही विधेयवादी पद्धति अपनाई थी और शुक्ल ने भी इनसे प्रेरित होकर विधेयवादी पद्धति अपनाई थी। अब तेन ने तीन तत्व माने, तेन ने तीन तत्व माने, तेन ने तीन तत्व माने। कौन कौन से? जाति, वातावरण, क्षण विशेष। जाति, वातावरण और क्षण विशेष, ये तीन तत्व किसने माने दोस्तों? ये माने हैं तेन ने, जाति, वातावरण और क्षण विशेष। तो अब मान लो प्रश्न आ गया कि आ, तेन द्वारा निम्न में से कौन सा तत्व नहीं माना गया, तो जाति है, वातावरण है और क्षण विशेष है, ठीक है ना। ये तीन प्रकार के तत्व सक्रिय हैं साहित्य की विभिन्न प्रवृत्तियों के मूल में। जितने भी साहित्य की प्रवृत्तियां हैं उनके मूल में ये तीन तत्व ही माने जाते हैं। तब इनके आलोचक आए और आलोचक का नाम क्या था? हडसन। हडसन ने इनकी आलोचना करते हुए कहा कि ना भाई, तीन नहीं है, ये तो पांच तत्व हैं। कितने तत्व हैं? पांच तत्व हैं, ठीक है। और आलोचना करते हुए कहा कि इसमें आपने कृतिकार के व्यक्तित्व और उसकी प्रतिभा की उपेक्षा की है, यानी आपने कृतिकार के व्यक्तित्व के बारे में तो बताया ही नहीं है, और दूसरा उसका जो व्यक्तित्व है, कृतिकार का व्यक्तित्व और प्रतिभा, इनकी क्या की है? उपेक्षा की है, ठीक है। और फिर उन्होंने इसके पांच तत्व बता दिए। इस बीच में एक नोट और लिख रहा है कि जर्मन चिंतकों ने साहित्य इतिहास की व्याख्या में युग चेतना को सर्वाधिक महत्व दिया। यह नेट में दो बार प्रश्न आ चुका है कि जर्मन चिंतकों ने साहित्य इतिहास की व्याख्या में युग चेतना, युग चेतना को सर्वाधिक महत्वपूर्ण माना है। अब हडसन ने जो पांच तत्व दिए वो कौन से हैं, प्लस इनका सही क्रम भी याद रखना। कैसे? देखो आप एक बात बताओ, सबसे पहले किसी कविता को लिखने के लिए या कुछ लिखने के लिए मनुष्य में क्या जरूरी है? सृजन शक्ति। उसको सर, ये सर्जन गलत लिखा हुआ है, है ना, तो क्या होना चाहिए? सृजन। क्या होना चाहिए? सृजन होना चाहिए, सृजन शक्ति। समझ गए आप बात? दूसरा, सृजन शक्ति है लेकिन उस व्यक्ति को परंपरागत जो परिपाटी चली आ रही है उसको अपनाना पड़ेगा। तो दूसरा क्या हो गया? सृजन शक्ति, परंपरा। फिर उसको क्या मिलना चाहिए? उस टाइप का वातावरण मिलना चाहिए। वातावरण मिलेगा तो अब कुछ आलोचक भी आएंगे तो उनसे द्वंद्व भी होगा, और द्वंद्व आएगा, द्वंद्व के बाद अक्सर क्या होता है? युद्ध के बाद शांति, और द्वंद्व के बाद आता है संतुलन स्थापित होता है। तो ये क्रम याद करने का तरीका बताया मैंने। क्या बताया? क्रम याद करने का तरीका कि सृजन शक्ति, परंपरा, वातावरण, द्वंद्व और संतुलन। ये आप देख सकते हैं पीछे लिखा हुआ है, सृजन शक्ति, वात, परंपरा, वातावरण, द्वंद्व और संतुलन। तो इस तरीके से ये हडसन के हो गए पांच तत्व।
देखिए, पहली क्लास है, पहली क्लास है, जैसे बिजोलिया किसान आंदोलन की बात करूं या राष्ट्रीय किसान, राष्ट्रीय आंदोलन की बात करूं, सुभाष चंद्र बोस की बात करूं, महात्मा गांधी की बात करूं, एक बात है जो बहुत कॉमन है और वो कॉमन ये है कि जब भी किसी नेता से किसी आंदोलन के नेतृत्व करने के लिए कहा जाता था तब वहां वो वल्लभ भाई पटेल की बात याद आ गई। मुझे याद है कि वल्लभ भाई पटेल को जब नेतृत्व के लिए बुलाया गया तो वल्लभ भाई पटेल ने एक बात कही थी वो आंदोलन का नेतृत्व करने से पहले कि क्या आप तकलीफें झेलने के लिए तैयार हो, क्या आप जो है एक साल तक भूख से रूबरू होने के लिए तैयार हो, परिवार में बच्चे, औरतें, दुख मतलब उन्हें दुख होगा, वो परेशानियां झेलनी पड़ेगी, उन सब चीजों के लिए तैयार हो तो मैं तुम्हारे आंदोलन का नेतृत्व करूंगा, क्योंकि मैं तुम्हारे आंदोलन का नेतृत्व करने के लिए आगे आ जाऊं और बाद में तुम पीछे उठ जाओ तो ये मेरी, मेरा अपमान होता है। ठीक वैसे ही मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं, क्या आप अपनी नौकरी को लेकर सीरियस हो? क्या आप में दो घंटे रोज नियमित बैठने की कैपेसिटी है? क्या आप लोग जितना मैटर आपको दिया जाए उसको रिवाइज कर सकते हैं? क्या आप दिन ब दिन एकाग्रता के साथ कड़ी से कड़ी जोड़कर पूरे साहित्य को मतलब एकदम आत्मसात करने के लिए तैयार हैं? कोई तकलीफें आएगी, आपको डीमोटिवेशन मिलेगा, आपको घर वालों घर की तरफ से ताने मिलेंगे, यार दोस्त डिमोरलाइज करेंगे, हर तरीके से विपरीत परिस्थितियां होने को आ सकती है। क्या आप ऐसी परिस्थितियों में भी रेगुलर क्लासेस लेने के लिए तैयार हैं? तो मैं आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट उपलब्ध कराऊंगा इसी प्लेटफॉर्म पर। बस सीधी सी बात है, अगर तैयार हो तो आप ये ना सोचे कभी बोरिंग टॉपिक भी आएगा, कभी आनंद भी आएगा, कभी ट्रिक्स आएंगी, कभी थ्योरी आएगी, हर तरह से चलेगा मैटर। ठीक है, सारा साहित्य ट्रिक्स से सेट भी नहीं होता, तो कहीं थोड़ा पढ़ना भी पड़ेगा। ठीक है, तो तैयार हो तो बेस्ट ऑफ लक, हम जरूर जीतेंगे और विजय सुनिश्चित है। देखिए अब बात करते हैं शुक्ल की। शुक्ल की एक परिभाषा जो है वो बहुत प्रसिद्ध परिभाषा है कि प्रत्येक देश का साहित्य वहां की जनता के चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है, है ना। तो प्रत्येक देश का साहित्य वहां के देश की जनता का के चित्तवृत्ति का इतिहास होता है। यानी ये जो चित्तवृत्ति शब्द है, क्या शब्द है? चित्तवृत्ति शब्द जो है, ये चित्तवृत्ति शब्द सौ परसेंट अगर आ जाए तो रामचंद्र शुक्ल की परिभाषा ही करनी पड़ती है। लेकिन नगेंद्र की परिभाषा एक बहुत गजब परिभाषा है। वो क्यों गजब है मैं बताता हूं आपको। ये नगेंद्र कहते हैं कि साहित्य का इतिहास बदलती हुई अभिरुचियों और संवेदनाओं का इतिहास होता है और इनका संबंध आर्थिक और सामा और चिंतनात्मक परिवर्तन से है। अब ये सिंपल सी परिभाषा आप सबको याद है, मुझे भी याद है, बिल्कुल याद है। जैसे हमें वो भी याद है कि डॉक्टर नगेंद्र ने कहा है कि छायावाद तो स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है, ठीक है। लेकिन School Lecturer में पेपर प्रश्न आया और वहां पे उन्होंने दे दिया कि सूक्ष्म के प्रति स्थूल का विद्रोह है। अब अपन ने रट रखी थी तो अपन ने ये ध्यान ही नहीं दिया कि उन्होंने सूक्ष्म और स्थूल का क्या कर दिया, क्रम बदल दिया, और अपन सोचा ये तो पक्का सही है। तो सेम ऐसे ही इसी परिभाषा में बाई चांस वो बदल दे कि संवेदना और अभिरुचियों का इतिहास है या फिर आर्थिक की जगह लिख दे सामाजिक और चिंतनात्मक परिवर्तन से है, तो हम रटा हुआ होगा ना, पहचान नहीं पाएंगे। इस चीज को समझ लेना, ठीक है, फिर आप इसको आगे बढ़ें। तो ये हो गई दूसरी परिभाषा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट, हिंदी साहित्य इतिहास के लेखन की कुछ पद्धतियां देखिए। सबसे पहली जो पद्धति है उस पद्धति का नाम क्या है? वर्णानुक्रम या वर्णमाला पद्धति। क्या नाम है इसका? वर्णानुक्रम या फिर वर्णमाला पद्धति, ठीक है, वर्णानुक्रम या वर्णमाला पद्धति। अब सबसे पहले हिंदी साहित्य का इतिहास किसने लिखा था? तो गौर सादत तौसी ने लिखा था। तो लेखक कवियों का परिचय वर्णमाला के आधार पर किया गया। तो इसमें क्या हो गया, जैसे केशव है और कबीर और केदारनाथ, एक उदाहरण बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। तो क क वाले एक साथ आ गए, तो अब क क वाले आ गए तो इनकी तो प्रवृत्तियों में अंतर अपने आप आ गया, एक भक्ति काल का, एक रीति काल का, एक आधुनिक काल का, तो ये कैसे सेट बैठ सकता था? तो सेट नहीं बैठा। तो यहां ये जो वर्णमाला पद्धति थी इसका ये दोष भी था। और ये इतिहास लेखन की सबसे अविकसित प्रणाली मानी जाती है। जो इतिहास, साहित्य का इतिहास लिखने की सबसे अविकसित अगर प्रणाली कोई मानी गई है तो वो यही मानी गई। और ये तो क्लियर है, जो चीज सबसे पहले आएगी वो अविकसित मानी जाएगी, क्योंकि उसमें कुछ कमियां होगी। हम किताबें भी पढ़ते हैं तो कहते हैं ये पांचवां संस्करण है, छठा संस्करण है, संशोधन तो उनमें भी होता ही होता है, ठीक है। तो देखिए आप इसको, अच्छा इसको अपनाने वाले कौन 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 थे? गौर सा द तो सी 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 शिव सिंह सेंगर, ये लीजिए जोड़ लीजिए, गौर सा द तो सी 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 शिव सिंह सेंगर। तो ये हो गया वर्णानुक्रम पद्धति अपनाने वाले। फिर इस पद्धति का दोष क्या था? दोष ये था कि ये केवल क्या थे? साहित्य कोश थे। क्या थे ये? साहित्य कोश थे, मतलब साहित्य का भंडार था। जैसे मान लो सपोज that आपको कहीं से नोट्स मिल गए, फलानी कोचिंग, फलानी कोचिंग, फलानी कोचिंग, फलानी कोचिंग मिल गए, आपने क्या किया, एक साथ उनको रखे और एक रख दिया। मैं 101% बोलता हूं, आप अगर मैं झूठ बोल रहा हूं तो आप बता देना। आप लोगों के पास न सत्तर परसेंट स्टूडेंट्स के पास न जाने कितनी कोचिंगों के नोट्स हैं, न जाने कितने टेक्स्ट पेपर हैं, खूब मैटर पड़ा होता है। हकीकत में मैटर है कहां? वो कार्टून के अंदर कहीं पैक पड़ा है या कहीं अलमारी में दबा पड़ा है। हम उस मैटर को कभी नहीं खोलेंगे, ये गारंटी से बोल रहा हूं, कभी भी नहीं खोलेंगे और ना ही खोला जाता है। क्यों? क्योंकि जिस मैटर को हमने ढंग से पढ़ा ही नहीं था, कहीं से ले आए, कभी भी उस मैटर को नहीं पढ़ सकते साहब आप। अब आप जब इसको पढ़ रहे हो ना, और मैं इसी के नोट्स आपको उपलब्ध करवाऊंगा ना, तो ये सारा पढ़ा हुआ होगा, और जब पढ़ा हुआ होगा वो आप फटाफट आप रिवीजन कर लोगे, क्योंकि आपका पढ़ा हुआ और आप फेंकोगे भी नहीं। और पढ़ने कैसे रखना है, क्या रखना है, वो मैं बताऊंगा। चलिए तो दोस्त देखिए, इस पद्धति में लिखे गए ग्रंथों को साहित्य कोश कहा जाता है, और ये इतिहास ग्रंथ की अनुपयोगी और दोषपूर्ण प्रणाली मानी जाती है।
आगे देखिए, कालानुक्रमी पद्धति। दूसरी पद्धति जो है वो कालानुक्रमी पद्धति है। इसमें कवियों और लेखकों का वर्गीकरण ऐतिहासिक तिथि क्रम के आधार पर। अब वर्णानुक्रम नहीं देखा, अब ये देखा कि भाई 1901 में कौन जन्मे, 1902 में कौन जन्मे, 1903 में कौन जन्मे, इस प्रकार से डेट के हिसाब से कवियों को सेट किया गया। तो ये था कालानुक्रमी, और इसको अपनाने वाले थे जॉर्ज ग्रियर्सन, मिश्र बंधु। ये दो व्यक्ति ऐसे थे जिन्होंने, देखो जॉर्ज ग्रियर्सन और मिश्र बंधु, इन्होंने जो है कालानुक्रमी पद्धति अपनाई थी। लेकिन इसमें दोष क्या था, दोष देखते हैं। इसमें युगीन परिस्थितियों व कवि की प्रवृत्तियों को स्थान नहीं मिला। ये इसका सबसे बड़ा, यानी जो तात्कालीन युग चल रहा था, चाहे भक्ति काल चल रहा हो, चाहे रीति काल चल रहा हो, चाहे कोई सा भी युग चल रहा हो, तो उस युग के कवियों की जो प्रवृत्तियां हैं उसके बारे में कोई उल्लेख नहीं है कि उस युग, देखो प्रवृत्तियां तो आजकल पेपर में पूछते ही पूछते हैं, तो प्रवृत्तियों के बारे में कोई चर्चा नहीं थी। ये इसका सबसे बड़ा दोष माना जाता है। ठीक है, उसके बाद है वैज्ञानिक पद्धति। वैज्ञानिक पद्धति, इस पद्धति में इतिहासकार निरपेक्ष रहकर तथ्य संकलन करता है और उन्हें क्रमबद्ध एवं व्यवस्थित रूप से प्रस्तुत करता है। पहले तो निरपेक्ष रहकर वो क्या करता है, पूरे डाटा को संकलित करता है और फिर उसे क्रमबद्ध या व्यवस्थित रूप में सेट करने का प्रयास करता है। समझ आई बात? देखो ये जितना लिखा हुआ है ना नोट्स में, उससे थोड़ा और ज्यादा लिखा मिलेगा। ठीक है, मेरे नोट्स शायद पूरे राजस्थान में सबसे संक्षिप्त नोट्स होंगे, ये मेरे स्टूडेंट्स जानते हैं। टोटल ही अब तक तो मैं टोटली 60 पेज के नोट्स थे और उसमें से कभी ऐसा नहीं हुआ कि पेपर बाहर चला गया, चाहे एमपीपीएससी हो, चाहे यूपीपीएससी हो, चाहे फिर आरपीएससी हो या फिर एक्सवाईजेड कोई सा भी हो। नेट सेट के हिसाब से थोड़े नोट्स विस्तृत चाहिए, वो नोट्स आपके आप तक पहुंच जाएंगे। और कैसे पहुंचेंगे मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, तो आप क्लास जरूर देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा। तो ठीक है, ये वैज्ञानिक पद्धति होती है। उसके बाद इसमें क्या होता है, क्रमबद्धता एवं तर्क पुष्टता अनिवार्य रूप से होती है। खास बात क्या होती है, इसको क्रमबद्ध और तर्क पुष्ट करके रखा जाता है। इसका दोष ये होता है कि इतिहास जो होता है, आपने निरपेक्ष रहकर डाटा संकलित कर लिया, उसको क्रम से सेट कर दिया, हो गया काम। क्या ये ये साहित्य इतिहास लिखने का तरीका था? बिल्कुल नहीं था भाई। ऐसे तो मैं हर किताब से मैटर ले लूं कुछ और उसे सेट कर दूं, क्या ये किताब? लेकिन नहीं, सारा मैटर लिया, उसकी व्याख्या की, उसमें क्या जोड़ा क्या घटाया, सब कुछ होना चाहिए, तो वो इसमें नहीं था। यानी इसमें कमी क्या थी, इस वैज्ञानिक पद्धति की कमी यह थी कि उसमें व्याख्या और विश्लेषण नहीं था। देखो बहुत ट्रिक देखिए, वैज्ञानिक व से स्टार्ट होती है वैज्ञानिक पद्धति, और वैज्ञानिक में व की कमी थी, यानी व्याख्या नहीं था और विश्लेषण नहीं था, तो ये थी वैज्ञानिक पद्धति। उसके बाद।
विधेयवादी पद्धति, ये वो पद्धति जिसे सबसे पहले तेन ने अपनाया था, जो विद्वान थे तेन, उन्होंने अपनाया था। इसीलिए कहा जाता है इस पद्धति के जनक जो हैं वो तेन माने जाते हैं। इसमें साहित्य संबंधी आंकड़े एकत्रित करने, भाई इसमें आपने डाटा कलेक्शन तो किया, लेकिन साथ साथ तदयुगीन वातावरण यानी तात्कालीन परिस्थितियां एवं जातीय परंपराओं का वर्णन विश्लेषण भी अपेक्षित था। आपने संकलन किया, तिथिक्रम से सेट किया, उनकी व्याख्या भी की, उसका विश्लेषण भी किया, तद और तात्कालीन परिस्थितियों या परंपराओं को भी आपने उसमें ऐड किया, तब जाकर जो है हिंदी साहित्य का बढ़िया इतिहास लिखा जाता है। और ये एक अंडरलाइन करके लिखा हुआ है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इतिहास में इसी पद्धति को अपनाया था। एआरसी जो है, एआरसी आचार्य रामचंद्र, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने साहित्य इतिहास में इस पद्धति को अपनाया। मैं अक्सर एआरसी की जगह, रामचंद्र शुक्ल की जगह एआरसी लिखता हूं, तो कई बार बोलते हैं कि पढ़ाना आता तो है नहीं, एआरसी का मतलब, सी का क्या मतलब हुआ, आर एस होना चाहिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्यों होना चाहिए, ए आचार्य रामचंद्र और ये लो रामचंद्र, आर से राम और चंद्र, मैं शुक्ल लाऊंगा ही नहीं बीच में, अब बोलो क्या कर लो। तो ये चीजें ध्यान नहीं रखनी आपको, आपको कंटेंट से मतलब है, समझ गए बात को। तो रामचंद्र शुक्ल ने साहित्य इतिहास में इसी पद्धति को अपनाया था। आगे देखिए समाज शास्त्रीय पद्धति, कौन सी पद्धति है, समाज शास्त्रीय पद्धति। यह पद्धति जो है वो मार्क्सवाद द्वंद्वात्मक भौतिकवाद पर आधारित है। मार्क्सवाद जो समाजशास्त्रीय, क्योंकि मार्क्स ने समाजवाद का नारा दिया था, तो जो समाजशास्त्रीय पद्धति है वो मार्क्सवाद द्वंद्वात्मक भौतिकवाद पर आधारित है। और इसमें मूल्यांकन जन, मतलब इन्होंने क्या किया, केवल उसी को साहित्य माना जो जनता के लिए लिखा गया है। साहित्य मतलब मूल्यांकन जनहित की कसौटी, जो जनहित की कसौटी पर खरा उतरा वही साहित्य है, बाकी फालतू चीज है। तो ये पद्धति एकदम मतलब मारवाड़ी में कहने सिरे से खारिज हो गई धीरे धीरे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की एक परिभाषा है कि आदि से अंत तक जनता की चित्तवृत्तियों, ये देख लीजिए चित्तवृत्ति शब्द आते ही रामचंद्र शुक्ल की परिभाषा हो जाएगी कि आदि से अंत तक जनता की चित्तवृत्तियों की परंपरा को परखते हुए साहित्य परंपरा के साथ साथ उनका सामंजस्य बिठाना साहित्य का इतिहास कहलाता है। आपको नहीं याद रहेगी इतनी लंबी परिभाषा, लेकिन आपको यह याद रहेगा कि चित्तवृत्ति शब्द आया है और चित्तवृत्ति शब्द आया है तो किसमें रखा जाएगा, हमें रखा जाएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल की परिभाषा में। आगे देखते हैं कि हिंदी साहित्य इतिहास लेखन की परंपरा। अब देखते हैं क्या है कि हिंदी साहित्य इतिहास लेखन की जो वास्तविक शुरुआत हुई थी, याद रखिएगा 19वीं शताब्दी से माना जाती है। वास्तविक शुरुआत कब से मानी गई? 19वीं शताब्दी से मानी गई है। ठीक है, यद्यपि मध्यकाल में रचित वार्ता साहित्य से संबंधित निम्नलिखित ग्रंथों में अनेक कवियों अनेक कवियों के व्यक्तित्व एवं उनकी रचनाओं का परिचय मिल जाता है, किंतु इतिहास लेखन के लिए जो काल क्रमानुसार वर्णन अपेक्षित होता है उसका उनमें अभाव है। यानी हिंदी साहित्य का इतिहास जो गार्सा तौसी द्वारा लिखित है, उससे पहले भी बहुत से ऐतिहासिक जो ग्रंथ हैं वो लिखे गए थे और उन ग्रंथों में भी कहीं ना कहीं हिंदी साहित्य, जैसे उसमें बहुत से ग्रंथ हैं। अब आप बताओ, देखें कोई एक कमेंट आपको पता है कि दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता, चौरासी वैष्णवन की वार्ता, गोकुलनाथ का है ना, वल्लभ दिग्विजय, ठीक है, श्रृंगार रस सरदार कवि का, ये जो रचनाएं थी, अब ये इंपॉर्टेंट सर महत्वपूर्ण रचनाएं बताओ देखें, तो महत्वपूर्ण रचनाएं अगर हम पढ़ें तो आप, आप देखो आपको पढ़ते पढ़ते कितनी रचनाएं याद आ रही है, इस चीज को देखने का प्रयास करो, तब जाकर पता लगेगा कि वास्तव में आप तैयारी कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। बताओ जल्दी बताओ, देखें गोकुलनाथ से स्टार्ट करोगे तो भी आपके उत्तर निकल के आ जाएगा एकदम अच्छे से। गोकुलनाथ से बताओगे ना तो भी आ जाएगा। चलो मैं बताता हूं आपको, देखो यही लिख लेते हैं अपने। सबसे पहले गोकुलनाथ, कौन है? गोकुलनाथ। गोकुलनाथ ने आपको पता है कि एक लिखी थी चौरासी वैष्णवन की वार्ता, लिखी थी कि नहीं लिखी थी? ठीक है। और एक लिखी थी दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता लिखी थी। अब याद करने का तरीका कैसे कि चौरासी और दो सौ बावन कुल कितने होते हैं? बोला गोकुल होते हैं। कुल कितने होते हैं? बोला गोकुल होते हैं। कुल कितने होते हैं? गोकुल होते हैं। कुल कितने होते हैं? गोकुल होते हैं। बस ये तरीका बेस्ट है। चौरासी और दो सौ बावन गोकुल होते हैं। चौरासी और दो सौ बावन जो हैं कुल कितने होते हैं? गोकुल होते हैं। ठीक है। इसी तरह से अच्छा बात करते हैं इनके सन की, तो सन इसका क्या क्या याद रखोगे? पंद्रह सौ अड़सठ। क्या सन है? पंद्रह सौ अड़सठ सन है। कितना सन है? पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी। अब बात करते हैं नाभादास। नाभादास, नाभादास की रचना आप सब जानते हैं, भक्तमाल है। नाभादास की रचना जो है भक्तमाल में, इसी तरह की एक नव भक्तमाल रचना है, वो आधुनिक काल में आएगी। और मैंने जब पिछले Sethindifreeclasses और फर्स्ट ग्रेड बैच पढ़े, पढ़ाए थे, तब मैंने चिल्ला चिल्ला कर एक बात बोली थी। मैंने कहा देखो ये नव भक्तमाल वाली रचना आपको कंफ्यूज कर सकती है, और किस्मत से वो फर्स्ट ग्रेड में आ भी गया। और बहुत अच्छी बात क्या रही पता है, स्टूडेंट कंफ्यूज भी हो गए, बहुत अच्छा रहा था, क्योंकि ढंग से नहीं पढ़ेंगे तो कंफ्यूज ही होंगे ना। तो भक्तमाल ने नाभादास लिखी थी, इसमें दो सौ भक्त कवि, दो सौ भक्ति कवि, भक्त कवि हैं, और तीन सौ सोलह छप्पे, तीन सौ सोलह छप्पे छंद है। यानी भक्तमाल में कुल दो सौ भक्त कवि हैं और तीन सौ सोलह छप्पे छंद है। ठीक है। उसके बाद जैसे ध्रुवदास, ध्रुवदास की रचना है भक्त नामावली। मैं ये वो ग्रंथ बता रहा हूं जो ग्रंथ आप मान लीजिए कि हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने से पहले भी जो है हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने का एक प्रयास किया जा चुका था, भक्त नामावली, ठीक है। एस इसी तरह से जो कालिदास हजारा है, कालिदास ने लिखा था, क्या लिखा था? कालिदास, कालिदास हजारा, कालिदास ने लिखा था कालिदास हजारा। बेणी माधवदास, ये रचना तो बहुत ज्यादा पूछी जाती है, आप जानते ही हैं, बेणी माधव दास। अब कौन सी रचना है बेणी माधवदास की बताओ देखें। बेणी माधवदास की रचना है मूल गोसाई चरित। कौन सी है? मूल गोसाई चरित, बहुत इंपॉर्टेंट रचना मानी जाती है मूल गोसाई चरित, ठीक है। इसी तरह से सूदन, सूदन की है कवि नामावली। क्या है? सूदन की कवि नामावली है, ठीक है। ध्रुवदास की भक्त नामावली है, सूदन की जो है वो कवि नामावली है, ठीक है। इसी तरह से यदुनाथ, यदुनाथ की है वल्लभ दिग्विजय। क्या रचना है? वल्लभ दिग्विजय। इसी तरह से है अपने उसकी सरदार कवि की, सरदार कवि, सरदार कवि ने लिखी थी श्रृंगार, सरदार का श्रृंगार। अब इसको यूं या, याद करने का ट्रिक है, कालिदास जरा श्रृंगार संग्रह है, श्रृंगार संग्रह। तो हिंदी साहित्य का इतिहास लिखे जाने से पूर्व इसी हिसाब से और भी कई प्रयास किए गए थे, लेकिन वो हिंदी साहित्य के इतिहास नहीं कहे जा सकते हैं, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे, हिंदी साहित्य इतिहास लिखने का सबसे पहले प्रयास की ओर। यहां पे पांच छह प्रश्न क्लियर होते हैं और ध्यान से समझने का प्रयास करें। देखो, गारसद तौसी ने सबसे पहला प्रयास किया था अठारह सौ उनचालीस में। कब किया था? अठारह सौ उनचालीस में। किया था कि नहीं किया था? चलिए, हिंदी से, और जो गौरसद तौसी ने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा उसे हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने का भारतीय विद्वान द्वारा, नहीं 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 नहीं, ये क्या कर दिया, ये भारतीय विद्वान थोड़ी है, भारतीय विद्वान तो ये है या नहीं है, है कि नहीं? गड़बड़ हो गई ना यहाँ। अब इस तरह से गलती हो जाती है। आप इसको यूं कहेंगे, ये देखो, ये बात तो आई है इसके बारे में कि हिंदी साहित्य इतिहास लिखने का सर्वप्रथम प्रयास है अठारह सौ उनचालीस में गौरसद तौसी। ये जो फॉर्मेटिंग की है उसमें उसने थोड़ी सी गलती कर दी, ये लाइन यहां करनी थी, ये लाइन यहां इस तरह चलना चाहिए था, तो गड़बड़ हो गई। मैं समझा देता हूं आपको। सबसे पहले इतिहास जो लिखा था गौरसद तौसी ने अठारह सौ उनचालीस में, लेकिन हिंदी साहित्य लिखने का किसी भारतीय विद्वान द्वारा सबसे पहला प्रयास कब किया गया था? वो किया था अठारह सौ तिरासी ईस्वी में शिव सिंह सेंगर द्वारा। कब किया गया था? शिव सिंह सेंगर द्वारा। वहीं अगर आपसे पूछे, इस, इस टॉपिक को ध्यान रखना, शिव सिंह सेंगर द्वारा किया गया था। और एक बात और बताऊं, जो शिव सिंह सेंगर ने जो लिखा था, क्या लिखा था? शिव सरोज लिखा था। क्या लिखा था? शिव सरोज। उसे उसे साहित्य इतिहास, साहित्य इतिहास का प्रस्थान बिंदु कहा जाता है। प्रस्थान बिंदु यानी हम यहीं से साहित्य का इतिहास लिखने की ओर क्या करते हैं, प्रस्थान करते हैं। फिर आता है कि सच्चे अर्थों में हिंदी साहित्य का सर्वप्रथम इतिहास किसने लिखा था? सच्चे अर्थों में इस शब्द को जोड़ना, यह लिखा था अब जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन ने सच्चे अर्थों में हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा था अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में। कब लिखा था? अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में लिखा था। फिर लैंग्वेज चेंज होती है, परंपरागत रूप से हिंदी साहित्य का सर्वप्रथम इतिहास किसने लिखा था? देखो लैंग्वेज चेंज हो रही है। परंपरागत रूप से सर्वप्रथम हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा था मिश्र बंधु ने और उन्नीस सौ तेरह में, उन्नीस सौ तेरह में। और ये हम जानते भी हैं कि इनके तीन भाग जो थे वो उन्नीस सौ तेरह में है और चार भाग जो था वो उन्नीस सौ चौंतीस में। तो यहां तीन तेरह हो गई थी, चार चौंतीस हो गया था, तो हम आगे बात करेंगे। अच्छा, मिश्र बंधु की खास बात क्या है? देखो मिश्र बंधु जो थे उनका यह कहना था, मतलब जब इन्होंने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा तो इनका कहना था कि मेरा उद्देश्य, मिश्र बंधु का कहना था मेरा उद्देश्य अपने साहित्य के इतिहास का एक पक्का, मेरा उद्देश्य अपने साहित्य के इतिहास का एक पक्का और ऐसा व्यवस्थित ढांचा खड़ा करना है जो आज तक नहीं हुआ। हमारा उद्देश्य केवल किसी कवि का जो है उसकी गाथा का वर्णन करना हमारा उद्देश्य नहीं है। क्योंकि जब मिश्र बंधुओं पर यह आरोप लगा था कि भाई आप जो है आपने कवियों के बारे में कुछ बताया नहीं, उनके व्यक्तित्व के बारे में आप नहीं बता रहे वगैरह इस तरह से, तब उन्होंने कहा हमारा उद्देश्य जो है वो एक पक्का ढांचा खड़ा करना हिंदी साहित्य के इतिहास का, किसी कवि का कीर्तन करना हमारा उद्देश्य नहीं है। ये परिभाषा अगर आ जाए और फिर मान लो आपसे पूछा जाए कि किसकी परिभाषा है, तो आप इसको तुरंत बता सकते हो कि साहब ये मिश्र बंधु की परिभाषा है, सर ने उस वक्त ये बात बताई थी, हमें आज भी याद है। देखो ज्ञानेंद्रियां आपकी जितनी सक्रिय रहेगी, मेरी एक एक बात याद रहेगी और मैं गारंटी से बोल रहा हूं एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। ठीक है, तो मिश्र बंधु ने जब हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा था तब ये बोला था कि हमारा, मेरा उद्देश्य जो है वो ऐसे साहित्य के इतिहास लिखने का उद्देश्य है जिसे एक ऐसा ढांचा खड़ा करना है जो आज तक नहीं हुआ, किसी कवि का कीर्तन करना हमारा उद्देश्य नहीं है। फिर देखिए सच्चे अर्थों में साहित्य का सर्वप्रथम परंपरागत, देखिए यहां समझना, सच्चे अर्थों में किसने लिखा? ग्रियर्सन, परंपरागत रूप से मिश्र बंधु, लेकिन सच्चे अर्थों में परंपरागत किसने लिखा? तो आ जाएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल। क्या आ जाएगा? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। समझ आ गई आप बात? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो ये बहुत बढ़िया तरीका निकल के आता है।
ये इसका हो गया, ये इसका हो गया, ये इसका हो गया, ये इसका, यहाँ तक तो सही, यहाँ तो सही है, यहाँ भी सही है, और यहाँ भी चलो सही हो जाता, लेकिन गड़बड़ कर दी। ठीक है, तो समझ गया आप बात। सबसे पहला प्रयास बोला गुरुजी किया था, किसने किया था? गार्सर तौसी। भारतीय विद्वान द्वारा किसने किया था? शिवसिंह सेंगर ने। तो सच्चे अर्थों में किसने लिखा था? ग्रियर्सन ने। परंपरागत रूप से किसने लिखा था? मिश्र बंधु ने। सच्चे अर्थों में परंपरागत किसने लिखा था? रामचंद्र शुक्ल ने। हर चीज याद होती है उन्नीस सौ उनतीस में। आगे चलते हैं, नेक्स्ट, अन्य महत्वपूर्ण इतिहासकार, कुछ और भी ऐसे लेखक थे इस कड़ी में जिन्होंने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने का प्रयास किया। जैसे उन्नीस सौ उनतीस में तो आप जान चुके हैं रामचंद्र शुक्ल एआरसी ने लिखा था, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। उन्नीस सौ इकतीस में किसने लिखा? रमा शंकर शुक्ल रसाल ने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने का प्रयास किया था। किसने किया था? रमा शंकर शुक्ल रसाल ने। इसकी आगे व्याख्या और भी करेंगे अपन रमा, लेकिन इनके बारे में सिर्फ इतना ध्यान रखो, रमा शंकर शुक्ल रसाल ने कब लिखा था? उन्नीस सौ इकतीस में। राम कुमार वर्मा ने जो लिखा था उन्नीस सौ अड़तीस में, क्या नाम था उसका? हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास। क्या, कौन सा इतिहास? हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास, जो छह सौ तिरानवे से सोलह सौ तिरानवे तक लिखा गया था। ठीक है, उसके बाद हजारी प्रसाद द्विवेदी ने उन्नीस सौ बावन में आपको पता है कि क्या लिखा था? हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य की भूमिका और हिंदी साहित्य का उद्भव विकास, उद्भव एवं विकास, और एक इनका ग्रंथ और भी है हिंदी साहित्य का आदिकाल। ये तीनों इन्हीं के द्वारा लिखे गए हैं। फिर आते हैं उसके बाद, हालांकि ये मैंने सीधा पैंसठ दे दिया क्योंकि प्रमुख प्रमुख दे दिए, इसके बीच में और भी आए मैं बताऊंगा। गणपति चंद्र गुप्त का इतिहास भी बहुत प्रमुख, ये क्या है? गणपति चंद्र ने गुप्त ने लिखा था हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास। क्या लिखा था? वैज्ञानिक इतिहास। ठीक है, उसके बाद है डॉक्टर नगेंद्र। ठीक है, तो आप जानते हैं डॉक्टर नगेंद्र ने उन्नीस सौ तिहत्तर में लिखा था हिंदी साहित्य का वृहद इतिहास। क्या है? वृहद इतिहास। लाला हरदयाल के साथ में मिलकर लिखा था कि नहीं लिखा था? ठीक है, इसके अलावा और भी है, देखो इसके अलावा जैसे और आप बा, आपको बात बताऊं मैं, जैसे हाँ हिंदी साहित्य का अगर आपसे पूछे हिंदी परिचयात्मक, हिंदी साहित्य का परिचयात्मक इतिहास किसने लिखा था, बताओ देखें किसने लिखा था हिंदी साहित्य। तो परिचयात्मक इतिहास लिखा था भगीरथ मिश्र ने। किसने लिखा था? भगीरथ मिश्र ने लिखा था परिचयात्मक इतिहास। और कब लिखा था आपको बताऊं, दो हज़ार दस में। बोलो सर इतना लेट? बिल्कुल, परिचयात्मक इतिहास। इसी के त-, इसी के तहत देखो आप एक लिखा था हिंदी साहित्य एवं इतिहास सृष्टि, हिंदी साहित्य एवं इतिहास सृष्टि, ये किसने लिखा था? मैनेजर पांडे ने, मैनेजर पांडे ने, मैनेजर पांडे। ये कब लिखा था? मैनेजर पांडे ने 1981 में। कब लिखा था? 1981 में। इसके अलावा देखो हिंदी साहित्य का, हिंदी साहित्य का सरल इतिहास क्या है? सरल इतिहास। तो सरल इतिहास किसने लिखा था? विश्वनाथ, विश्वनाथ त्रिपाठी। और लिखा कब था दोस्तों? 1985। हिंदी साहित्य का सरल इतिहास 1985, ठीक है। और हिंदी साहित्य का, हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास क्या लिखा था? दूसरा इतिहास, दूसरा इतिहास किसने लिखा था? बच्चन सिंह ने। किसने लिखा था? बच्चन सिंह ने, ठीक है। उसके बाद जो हिंदी साहित्य, हिंदी साहित्य का आधा इतिहास, आधा इतिहास, तो ये लिखा था सुमन राजे ने। किसने लिखा था? सुमन राजे ने, हिंदी साहित्य का आधा इतिहास, ठीक है। उसके बाद हिंदी साहित्य का जो है उद्भव एवं विकास। देखो एक तो उद्भव एवं विकास जो है आपको ये याद है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, सपोज अगर पेपर में ये आ जाए तो आप सोचोगे ये तो हजारी प्रसाद द्विवेदी की थी, तो याद रखना एक रचना और भी है हिंदी साहित्य का उदय जो है उदय नारायण तिवारी, उदय नारायण तिवारी। एक रचना है हिंदी साहित्य के मुसलमान कवि, मुसलमान कवि, हिंदी साहित्य के मुसलमान कवि, यह है गंगा प्रसाद। यानी सारे मुसलमान गंगा में नहाए तो पवित्र हो गए, यूं, यूं कह सकते हैं ना। अब इसको उल्टा सीधा मत जोड़ना, यूं मान लीजिए कि हम हिंदू जो हैं वो पवित्र मानते हैं, ठीक है, हिंदू हैं जो गंगा को पवित्र मां मानते हैं, नहाते ही हम मानते हैं कि हम पवित्र हो जाते हैं, ठीक है। अगर इसको थोड़ा सा हटके जोड़ लिया जाए तो इससे क्या हो जाता है, हमें ये लिंक सेट हो जाता है, उससे याद हो जाता है, और कोई इसको अदर वे में ना जोड़े तो ज्यादा बेस्ट है, ठीक है। अपने सिर्फ पढ़ने के तरीके से जोड़ें। गंगा तो क्या हो जाएगा, गंगा प्रसाद सिंह, गंगा प्रसाद सिंह, ठीक है, गंगा प्रसाद। तो हिंदी साहित्य के जो मुसलमान है वो गंगा प्रसाद सिंह ने लिखा था हिंदी साहित्य के मुसलमान कवि। आप जानते हैं कि हिंदी साहित्य के मुसलमान कवियों में कबीर और जायसी जितने प्रसिद्ध हैं उतने शायद और कोई प्रसिद्ध हुआ भी नहीं होगा हिंदी साहित्य के मुसलमान कवि। अब इसके अलावा एक ग्रंथ और बताता हूं आपको, हिंदी, हिंदी साहित्य और 20वीं शताब्दी। क्या है? हिंदी साहित्य और 20वीं शताब्दी, हिंदी साहित्य और 20वीं शताब्दी। अब आप कहोगे सर राइटिंग थोड़ी सी, मैं बोल भी रहा हूं आपको नोट्स कैसे मिलेंगे क्या मिलेंगे मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आपको। हिंदी साहित्य 20वीं शताब्दी, तो ये है नंद दुलारे वाजपेयी का। किसका है? नंद दुलारे वाजपेयी का है।
यह है नंद दुलारे वाजपेयी का। तो ये कुछ ऐसे एक और बताता हूं आपको, एक बहुत बढ़िया रचना मुझे आ, मैंने पहली बार पढ़ी है, वो ही बताता हूं आपको। आप यूं मान लीजिए कि ये जो आपको क्लासेस में दूंगा, ये आपसे पहले मैं बहुत, मैं खुद अध्ययन कर रहा हूं और लगातार डेली दो तीन घंटे जितना पढ़ता हूं, मुझे जो बढ़िया लगता है वो आपसे शेयर करूंगा। और देखिए, एक तो सीधा सीधा आपको पहले पढ़ा हुआ है वो पढ़ाया जा रहा है, कुछ भी फायदा नहीं होने वाला। लेकिन जो टीचर, मैं मेरा एक का नहीं कह रहा, जो टीचर लगातार खुद पढ़ते पढ़ते आपको पढ़ाता तो वो नए नित नई खोज करता रहता है, नित नई चीज निकलती है। जैसे आज आपको ये बताया मैंने, अभी वो दो हज़ार दस वाली कहां गई, भगीरथ मिश्र का जो है परिचयात्मक इतिहास लिखा था हिंदी साहित्य का, ये दो हज़ार दस की है। साहित्य इतिहास सृष्टि मैनेजर पांडे उन्नीस सौ इक्यासी है। ऐसे ही एक रचना और मिली मुझे, वो क्या है, ओझल नारी, हिंदी साहित्य का ओझल नारी। हाँ देखो क्या रचना है, हिंदी साहित्य का ओझल नारी, हिंदी साहित्य का ओझल नारी का इतिहास, क्योंकि नेट के हिसाब से पढ़ा रहा हूं मैं, नेट और सेट में इस टाइप की चीजें आती है। ओझल नारी का इतिहास ये है नीरजा माधव, किसकी है, नीरजा माधव, और ये लिखा गया था दो हज़ार बारह में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हिंदी साहित्य का ओझल नारी का इतिहास नीरजा माधव दो हज़ार बारह में। तो इतना कंटेंट जो है वो आप तक मैं पहुंचा रहा हूं, और ये वास्तव में कोई ऐसी वैसी चीज नहीं है, बहुत ही बढ़िया कंटेंट है। समझ रहे हो आप, जहां तक सही दिख रही है आवाज भी सही है ना, ओके ठीक है, तो क्लियर है। उम्मीद करता हूं आपको ये सारी चीजें याद भी हो गई होगी, और याद कर लेना, आपको नोट्स भी मिल जाएंगे, और क्लासेस में याद कर लेना। थोड़ी बहुत रफ कॉपी लेके बैठ जाओ तो बढ़िया रहेगा, ताकि बाद में आपके पास जो भी मैटर है उसमें से पढ़ने लगो ना, तो इन चीजों को एक बार रफ में देख लो, क्योंकि अपन धीरे धीरे चलेंगे, पीपीटी धीरे धीरे चलेगी तो फायदा होगा। बाकी आप देख लेना। चलिए हाँ, अब इनका विश्लेषण करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं गौरसा द तौसी के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं? गौरसा द तौसी के बारे में। टाइम हुआ तो नहीं, एक घंटा, एक घंटे की क्लास नहीं हुई अभी तक, थोड़ा सा टाइम है। गौरसा द तौसी, सबसे पहले गौरसा द तौसी के बारे में बात करते हैं। देखिए इनकी रचना का नाम है, इनकी रचना का नाम है इस्तवार द लिटरेचर एंदुई हिंदुस्तानी। इस्तवार द लिटरेचर एंदुई ए हिंदुस्तानी, एंदुई मतलब उर्दू, हिंदुस्तानी मतलब हिंदुस्तानी, ठीक है। ये दो संस्करण थे। अब कैसे याद करना, एक गौरसा और एक तौसी, तो संस्करण कितने हो गए, दो। कई बार भूल जाते हैं संस्करण कितने थे, भाग कितने थे। तो संस्करण कितने थे, गौरसा तौसी, दो संस्करण थे। कितने थे, एक संस्करण का नाम था गौरसा, दूसरे का नाम था तौसी। तो संस्करण कितने थे, दो। दो संस्करण में भाग कितने थे, पांच। भाग कितने थे, पांच, ठीक है। प्रथम संस्करण जो थे, प्रथम संस्करण था उसमें कुल दो भाग थे। प्रथम संस्करण जो था उसमें दो भाग, ठीक है, प्रथम संस्करण में दो भाग।
और वो दोनों भागों में से प्रथम भाग छपा था अठारह ईस्वी में, और प्रथम भाग अठारह ईस्वी में, और दूसरा जो भाग था अठारह में। कब छपा था? अठारह में। तो 39 और 47 कैसे याद रखोगे? देखो मैं बताता हूं इसको कैसे याद रखोगे। एक दो नौ सात, ये सर क्या आंकड़ा रहा है मुझे समझ नहीं आया। देखो पहले संस्करण में दो भाग थे, पहला भाग नौ में, दूसरा भाग सात में। एक दो नौ सात, एक दो नौ सात, ठीक है, बारह सौ सत्तानवे, एक दो नौ सात, एक दो नौ सात। पहले संस्करण में दो भाग थे, दो में से एक नौ में, एक सात में। तो फिर उनचालीस और सैंतालीस तो आपको याद रह जाएगा, मैं जानता हूं सौ परसेंट याद रहेगा। फिर दूसरा संस्करण, दूसरे संस्करण में थे तीन भाग, यानी दो तीन, एक दो है फिर दो तीन है, एक दो है फिर दो तीन है, ठीक है, दो तीन थे। और दो तीन में क्या हुआ, जो दो भाग थे वो तो छपे थे 1870 में, और जो तीसरा भाग था वो छपा था इकहत्तर में। अब यहां गड़बड़ हो जाती है। कैसे गड़बड़ हो जाती है? क्योंकि यहां दो भाग सत्तर में छपे थे। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि जो पहला और दूसरा भाग था ना वो सत्तर में थे, और जो तीसरा भाग था वो इकहत्तर में, यानी लास्ट जो था वो इकहत्तर में था, ठीक है। इसको थोड़ा सा आप सेट कर लो, जैसे हम लोगों के तो सेट है ये, ठीक है। दो संस्करण थे, पहले संस्करण में जो दो भाग थे उनचालीस में सैंतालीस के अंदर, ठीक है। दूसरे संस्करण में जो तीन भाग थे, दो भाग सत्तर में, एक भाग इकहत्तर में, तो याद रह जाएगा। इसका प्रकाशक कौन थी? The Oriental Translation Committee Ireland, the Oriental Translation Committee Ireland से प्रकाशित हुआ था। गार्सन दोसी फ्रेंच विद्वान थे, ये फ्रांसीसी जो थे तो उन्होंने लिखा था, ठीक है। आगे चलते हैं। इस पुस्तक के, इस पुस्तक के प्रथम भाग का हिंदी अनुवाद किसने किया था? लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने बावन में, वार्ष्णेय ने बावन में, वार्ष्णेय ने बावन में, वार्ष्णेय ने बावन में, वार्ष्णेय, ये वार्ष्णेय नहीं है, ये बार्ष्णेय पढ़ो इसको। क्या पढ़ो? बार्ष्णेय पढ़ो। इससे देखो है तो वार्ष्णेय नहीं, लेकिन आपको बार्ष्णेय पढ़ना है। ब बार्ष्णेय ब बावन, ब बार्ष्णेय ब बावन, ब बार्ष्णेय ब बावन, ब बार्ष्णेय ब बावन, इस तरीके से याद कर लोगे। लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने बावन में इस ग्रंथ को हिंदू साहित्य के इतिहास नाम से प्रकाशन करवाया था। और प्रकाशन करवाया कहां से था? इलाहाबाद से। तो इस पुस्तक का प्रथम भाग, पहला भाग कौन सा, जो अठारह सौ उनचालीस में प्रकाशित हुआ था, उसी भाग का प्रकाशन हिंदू साहित्य के इतिहास नाम से लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने इलाहाबाद से प्रकाशित करवाया था। इसमें कुल कवि थे सात सौ अड़तीस। इसमें कुल कवि कितने थे? सात सौ अड़तीस और सात दो तिहत्तर बहत्तर, ये हिंदी कवि थे। क्या थे ये? हिंदी कवि थे। ये क्या थे? हिंदी कवि थे। क्लियर बात है? सात सौ अड़तीस कुल कवि थे और उसमें से बहत्तर हिंदी कवि थे। बहत्तर क्या थे? तिहत्तर में एक कम कर लो, बहत्तर बहत्तर हिंदी कवि थे और बाकी सारे किसके कवि थे? उर्दू के कवि थे। क्लियर है? इस इन्होंने पद्धति कौन सी अपनाई थी? वर्णानुक्रम पद्धति अपनाई थी। इसलिए इस काव्य में प्रथम जो कवि है उसका नाम अंगद है और जो अंतिम कवि था उसका नाम क्या है? हेमंत। फर्स्ट अंगद था और लास्ट जो था वो हेमंत था। इस ग्रंथ में हिंदी, पाली, अपभ्रंश के कवि भी शामिल हैं। यानी यहां से एक नया प्रश्न क्या बनता है कि गार्सद तौसी द्वारा लिखे गए हिंदी साहित्य के इतिहास में निम्न में से किस भाषा का कवि शामिल नहीं है या शामिल है? तो उसमें उर्दू है, हिंदी है, पाली है, अपभ्रंश है, ये हैं। अब मान लो कोई प्राकृत आ जाए, वैदिक संस्कृत आ जाए तो उसका नहीं है, खड़ी बोली आ जाए, ब्रज आ जाए, अवधि आ जाए तो उसका नहीं है। इसके बारे में खास बात क्या है? प्रथम प्रयास। अरे कम से कम किसी ने पहला प्रयास तो किया, ये तो अच्छी बात है ना, किसी ने पहला प्रयास तो किया, ये बहुत अच्छी बात थी। काल विभाजन, काल विभाजन का प्रयास नहीं, ये इनका सबसे बड़ा दोष था कि आपने डिवाइड तो किया ही नहीं काल के अंदर, तो काल विभाजन का प्रयास नहीं था। और अकारादि क्रम को अपनाना, ए अ आ इ ई, इस क्रम को, वर्णानुक्रम को अपनाना, ये भी आपका दोष था। दूसरा, आपने युगीन प्रवृत्तियों का विवेचन बिल्कुल भी नहीं किया, तो ये भी आपका एक दोष था। और दूसरा, आपने डाटा संकलन किया लेकिन आपके पास प्रमाण कहाँ है, जबकि हमने लक्षण पढ़े थे उसमें था कि तर्क और निष्कर्ष प्रमाण पर आधारित होते हैं, तो प्रमाणिकता का तो इसमें क्या है, अभाव है। तो जब प्रमाणिकता का अभाव है तो आपके इस हिंदी साहित्य के इतिहास को हम इतिहास कैसे माने। तो ये था गौरसद तौसी। आगे देखिए, शुक्ल ने इस ग्रंथ को वृत्त संग्रह कहा है। शुक्ल कहवे कि वो खाली एक बड्डो संग्रह है और की कोनी कोई लेन देन कोनी, है ना। अब इस पर मुझे एक चीज याद आई, राम स्वरूप चतुर्वेदी का नाम आपने सुना होगा। राम स्वरूप चतुर्वेदी आप सबने सुना होगा, राम स्वरूप चतुर्वेदी। राम स्वरूप चतुर्वेदी की एक परिभाषा है, परिभाषा क्या है? वो कहते हैं कि कवि का काम, कवि का काम यदि दुनिया में ईश्वर के कामों, ईश्वर के कामों को न्यायोचित, ईश्वर के कामों को न्यायोचित ठहराना है तो साहित्य इतिहास के लेखक, लेखकों या फिर कवियों, कवियों के साहित्य लेख, साहित्य इतिहास के लेखकों को, साहित्य के इतिहास के लेखकों को, थोड़ा सा मुझे मिटाना पड़ेगा। हाँ देखिए क्या कह रहा है कि कवि का काम यदि दुनिया में ईश्वर के कामों को न्यायोचित ठहराना है तो साहित्य के इतिहास का काम, साहित्य के इतिहास का, साहित्य इतिहास, साहित्य के इतिहास का काम क्या है? कवि के कामों को, कवि के जो काम है, कवि के कामों को साहित्य के इतिहास का ये परिभाषा थोड़ा भूल रहा हूं मैं, न्यायोचित ठहराना है तो साहित्य इतिहास का काम जो है वो साहित्य इतिहास का काम कवि के कामों को साहित्य इतिहास, हाँ, को साहित्य के इतिहास, साहित्य के इतिहास विकास प्रक्रिया, प्रक्रिया में न्यायोचित ठहराना है। ये लीजिए, अब मतलब कहना क्या चाहता है वो तो अ, मैंने कहा ना कोई परिभाषा को समझ लो, याद रट-, रट्टा जाना बहुत थोड़ा मुश्किल होता है। क्या कहता है कि भाई जो कवि होता है वो क्या करता है, ईश्वर द्वारा जो किए गए कार्य हैं उन कार्यों को जो है न्यायोचित ठहराता है कि भाई ईश्वर ने बिल्कुल सही किया। ये काम कौन करता है? कवि करता है। तो साहित्य के इतिहास के जो लेखक हैं वो जब साहित्य का इतिहास लिख रहे हैं तो जो कवि ने जो लिखा है उसको सही, उस विकास प्रक्रिया में एकदम सही ठहराया जाना उनका कर्तव्य बनता है। ये परिभाषा अगर आपको नेट में पूछ ले तो किसका करके आओगे? रामस्वरूप चतुर्वेदी को। तो ये मुझे ऐसे याद आई क्योंकि ये जो, अ, प्रारंभ में साहित्य के इतिहास लेखक थे, इन्होंने युगीन प्रवृत्तियों, कवि के व्यक्तित्व, कृतित्व, इनको नजरअंदाज कर दिया था, तब उस पर इन्होंने रामस्वरूप चतुर्वेदी ने यह बात कही है। आगे देखिए, गार्सातोसी के ग्रंथ का उर्दू अनुवाद जो है मौलवी करीमुद्दीन ने किया है, तजकिरा ए शूरा हिंदी। क्या नाम से किया है? तजकिरा ए शूरा हिंदी। तो वो किया है तजकिरा ए शूरा नाम से 1848 में किया है। कब किया है? 1848 में किया है। इसमें कुल एक हजार कव-, चार कवि हैं, जिसमें से 60 हिंदी के कवि हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कितने हैं? हिंदी के 60 कवि हैं, हिंदी के 60 कवि हैं। यह ग्रंथ भी अकारादि शैली में लिखा गया, वही रामायण वही है, शैली कौन सी अपनाई? अकारादि शैली अपनाई। तो ये अपना आप में एक बहुत बड़ी कमी थी।
आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, शिव सिंह सेंगर, शिव सिंह सेंगर जिन्होंने शिव सिंह सरोज लिखा, और इन्होंने क्या बोला था कि मेरा उद्देश्य अपने साहित्य के इतिहास का एक पक्का और व्यवस्थित ढांचा खड़ा करना है, न कि किसी कवि का कीर्तन करना है। ये बात कहने वाले थे मिश्र बंधु, जिनके ग्रंथ का प्रथम प्रकाशन 1878 माता प्रसाद गुप्त के अनुसार हुआ था, 1878 में, 78 संशोधन हुआ था, उसके बाद ही आया था 1883 में, 83 में। आप लोग यही सन पढ़ते हैं, 78 आप कभी नहीं पढ़ते होंगे, 78 की जगह 83। इसमें कुल 1003 कवि हैं, जबकि, आ, मौलवी करीमुद्दीन ने तज़किरा शूरा हिंदी जो लिखी उसके अंदर 1004 कवि हैं, जिसमें से 60 हिंदी के कवि हैं। ज-, इसमें जन्म मृत्यु काल दर्शाया गया है, किंतु कैसा है, अविश्वसनीय है। वो जन्म मृत्यु काल बिल्कुल क्या है, अविश्वसनीय है। सेंगर ने जो आदिकाल की प्रारंभिक सीमा 770 विक्रम संवत मानी है, स सेंगर ने स 770 स संवत मानी है, सेंगर 770 संवत, सेंगर 770 संवत विक्रम संवत मानी है, ठीक है। और इन्होंने पुष्य पुंड या पुष्पदंत को हिंदी का प्रथम कवि माना है। पुष्य पुंड या पुष्पदंत को हिंदी का प्रथम कवि मानने वाले शिव सिंह सेंगर ने आदिकाल की प्रारंभिक सीमा जो है वो 770 विक्रम संवत मानी है। ये बात हमने पढ़ ली और इसे हिंदी में लिखा गया, ये हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास ग्रंथ है। अरे वो परिभाषा तो मिश्र बंधु की थी ना, ये मैंने किसकी बता दी अभी, मैंने गलत बता दिया ना, ये तो शिव सिंह सरोज है। ये मेरे साथ हो जाता है, माफी चाहता हूं। आप जानते हैं कि ध्यान चूका, वो कहता है ना सावधानी हटी और सब्जी पूड़ी बटी, वही खेल होता है सारा। तो वो तो मिश्र बंधु की परिभाषा है, आपने कमेंट भी कर दिया होगा अब तक कि सर खोटो बताओ है, ये स्लिप ऑफ माइंड है, ठीक है। तो वो तो मिश्र बंधु की थी, सॉरी। चलिए, ये शिव सिंह सरोज है, मुझे ये, ये प्रथम इतिहास ग्रंथ है ना, तब मुझे याद आया। चलिए वो परिभाषा वापस दिमाग में रखना। अभी जो मैंने परिभाषा बताई थी, कौन सी परिभाषा, कि मेरा उद्देश्य अपने साहित्य, जो, जो भी साहित्य का इतिहास लिखा है उसका एक ऐसा ढांचा खड़ा करना है, ना कि किसी कवि के कीर्तन करना है। वो परिभाषा मिश्र बंधु की है। हाँ, शिव सिंह सरोज हिंदी साहित्य इतिहास का प्रस्थान बिंदु कहा जाता है। ये बात मैंने अभी आपको बताई थी। शिव सिंह सरोज को हिंदी साहित्य के इतिहास का प्रस्थान बिंदु कहा जाता है, क्योंकि यहीं से हिंदी में साहित्य लिखने के इतिहास जो है वो प्रारंभ हुआ था। इस ग्रंथ के दोष भी वही हैं, यानी शिव सिंह सरोज के दोष भी वही हैं सेम, जो कि गौरसा द तौसी द्वारा लिखे गए इतिहास, क्योंकि गौरसा द तौसी और शिव सिंह सेंगर, शिव सिंह सेंगर, इन दोनों ने वर्णानुक्रम पद्धति अपनाई थी इसलिए, और ये केवल क्या है, वृत्त संग्रह मात्र है।
George Abraham Grierson the modern vernacular literature of northern Hindustan, the modern vernacular literature of northern of Hindustan सीधा ही है। भाषा अंग्रेजी, सन 1888, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की पत्रिका के विशेषांक में केवीएस स्कूल व्याख्याता यानी केवीएस पीजीटी के पेपर में एक बार जब पहली बार मैंने इस प्रश्न को देखा तो केवीएस पीजीटी के पेपर में यह प्रश्न आया था, सेम डिटो यही लाइन थी कि निम्न में से कौन सा इतिहास ग्रंथ एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की पत्रिका के विशेषांक के रूप में छपा था, किसका इतिहास? मैं रियल बताऊं उस वक्त मुझे पता नहीं था, यह बात है 2012-13 की, ठीक है, तब मुझे पता नहीं था। उसके बाद कम से कम यह पता चला कि पेपर बनाने के तरीके क्या होते हैं, किस टाइप से क्वेश्चन उठाते हैं। अठारह सौ अट्ठासी एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की पत्रिका के विशेषांक के रूप में, लेकिन यह स्वतंत्र रूप से अठारह सौ नवासी यानी अट्ठासी में तो यह पत्रिका में छपा था, पुस्तक के रूप में यह कब आया? नवासी में। और किसके अनुसार? रामकुमार वर्मा और गुलाब राय कहते हैं कि पुस्तक के रूप में इनका जो सन है वो अठारह सौ नवासी। मैं, मेरे जो नोट्स हैं वो जिन किताबों से संकलित हैं बाकायदा आपको इस टाइप से बहुत जगह देखने को मिलेगा। मैं जहां से डाटा ले रहा हूं वो ऑथेंटिक लेने का प्रयास है, कोई छोटी मोटी मतलब नाम मात्र की गलती होगी, बाकी गलती नहीं होगी। इसका प्रकाशन भी कहां से हुआ था? आयरलैंड से हुआ था। इस ग्रंथ की खास बात क्या थी? खास बात थी ग्रियर्सन ने पहली बार काल विभाजन का प्रयास किया था। ग्रियर्सन ने पहली बार काल विभाजन का प्रयास किया था और ये एक बहुत बड़ी बात है। इस पुस्तक को 12 अध्यायों में बांटा गया। बिल्कुल आप कहोगे सर 11 अध्याय पढ़ा है हमने। देखिए कुछ किताबों में 11 अध्याय लिखा है, कुछ किताबों में 11 अध्याय लिखा है, मैं मानता हूं, लेकिन ट्विस्ट आगे है, ये अध्याय 12 है। अध्याय क्या है? 12 है। 11 तो क्या है? काल है। अध्याय 12 हैं लेकिन काल कितने हैं? 11 हैं। अब देखिए इनका क्रम देखिए। सबसे पहले चारण काल, यह हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि हिंदी साहित्य के इतिहास में सबसे पहला काल चारण काल कहा गया। 700 से 1300 आसपास सन मायने नहीं रखता यहां पर, क्या है? चारण काल। ठीक है, आगे देखना। उसके बाद आता है 15वीं शताब्दी का धार्मिक पुनर्जागरण। 15वीं शताब्दी का धार्मिक पुनर्जागरण। चारण काल कब चल रहा है? 1300 ईस्वी तक चल रहा है। ये क्या बता दिया इन्होंने? 15, यानी इन्होंने 14वीं शताब्दी के बारे में कुछ कहा ही नहीं। ये इनकी पहली गलती, 14वीं शताब्दी को उन्होंने नजरअंदाज कर लिया। उसके बाद देखिए जायसी की प्रेम कविता, 15वीं शताब्दी का धार्मिक पुनर्जागरण, फिर जायसी की प्रेम कविता। अब सीधा आ जाओ मुगल दरबार, एक छोड़ के मुगल दरबार और फिर एक छोड़ के रीतिकाल। जायसी मुगल रीति, जायसी मुगल था और मुगल की रीति महारानी को पता थी, एक छोड़ के एक।
जायसी मुगल था, मुगल की रीति, रीति किसको पता थी? महारानी को। और ब्रज का संबंध तो तुलसी से था, ब्रज का संबंध तो तुलसी से था और तुलसी को तुलसीदास कहते थे। तो यहां पे चौथा, छठा और आठवां, मतलब विषम संख्या और सम संख्या को मैंने अटैच कर रखा है, मैं कैसे पढ़ता हूं वो बता रहा हूं ताकि इससे आपको पता लग जाए। चारण काल, धार्मिक पुनर्जागरण, 15वीं शताब्दी, फिर ब्रज, फिर जायसी, सॉरी फिर मुगल, फिर तुलसी, फिर महारा रीतिकाल, फिर वापस तुलसीदास, फिर आ जाएगा महारानी विक्टोरिया, और महारानी विक्टोरिया के बाद कंपनी के शासन का हिंदुस्तान, और लास्ट में जो है विविध। तो अब कितने हो गए? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, चूका तो नहीं, 11 काल। ये कितने काल हैं? 11 काल में। अब देखिए ये जो है मैंने बताया ना 12 अध्याय हैं और कहीं कहीं किताबों में लिखा हुआ है 11 अध्याय। तो ये छोटी सी एक विरोधाभास है, चूका तो नहीं, 1 2 2 4 5 6 7 8 9 10, ये तो 11 काल है, तो फिर 12 अध्याय, एक कुछ मुझे लग रहा है चूक गया, मुझे लग रहा है कुछ तो चूका है या नहीं चूका? चूकना तो नहीं चाहिए, फिर भी कोई होगा तो मैं, अगर कोई छोटी मोटी गलती रह भी गई तो मैं नेक्स्ट में क्लियर कर दूंगा, ठीक है। चलो, इस ग्रंथ में केवल हिंदी के कवियों को स्थान मिला था। किसको स्थान मिला? केवल हिंदी के कवियों को स्थान मिला था, ठीक है। और इस ग्रंथ में पहली बार काल क्रम पद्धति को अपनाया गया था। यह भी केवल हिंदी के कवि को, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है कि पहली बार केवल हिंदी के कवियों को स्थान किस ग्रंथ में मिला, तो वो गॉडसर तौसी के the modern vernacular literature of Hindustan. पहली बार कालक्रम पद्धति ग्रियर्सन। ग्रियर्सन ने भक्ति काल को साहित्य के महत्वपूर्ण उपलब्धि के कारण क्या कहा था? सबसे सबसे पहले स्वर्ण काल जो है ग्रियर्सन ने कहा था। इन्होंने ही इन्होंने आदि काल को चारण काल भी कहा है, बिल्कुल कहते हैं। रामकुमार वर्मा भी कहते हैं संधि काल और चारण काल आदि काल को, और इन्होंने भी आदि काल को चारण काल कहा है। इन्होंने कुल नौ सौ बावन कवियों का वर्णन किया। कितने कवियों का? नौ सौ बावन कवियों का वर्णन किया है इन्होंने। इनकी खास बात यह है, इन्होंने हिंदी को अंग्रेजी द्वारा आविष्कृत भाषा कहकर पुकारा है। बोला हिंदी जो है वो अंग्रेजी द्वारा आविष्कृत है, जो कि फालतू बकवासबाजी है और कुछ नहीं है। हिंदी अंग्रेजी द्वारा, हम आए हैं वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत, है ना, वैदिक, लौकिक, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, अवहट्ट और फिर हिंदी, यहां तक पहुंचे हैं। और ये कह रहे हैं अंग्रेजी द्वारा आविष्कृत भाषा है। शिव सिंह सरोज ग्रंथ से सहायता प्राप्त की थी। अब यह भी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि गाड़सद तौसी ने इतिहास लिखते समय किस ग्रंथ की सहायता ली थी, तो वो ली थी शिव सिंह सरोज। क्यों है ये प्रश्न इंपॉर्टेंट? क्योंकि हम लोग जो है ना ऐसे प्रश्नों पर ध्यान नहीं देते। वहां पे ऑप्शन में ऐसे ऐसे ग्रंथ होंगे, गार्सन, ग्रियर्सन के बाद में लिखे हुए भी होंगे, लेकिन हम लोग सोचेंगे यार ये तो कभी पढ़ा ही नहीं। अरे पढ़ा नहीं तो कालक्रम सेट कर ले, जो ग्रंथ उसके बाद लिखे गए थे उसकी सहायता वो कैसे ले सकता है, लेकिन लॉजिक काम करता नहीं है। इन्होंने कुल छियासठ नए कवियों का वर्णन किया है। अब आपने रट रखा है छियासठ नए कवियों का वर्णन, लेकिन आपको यह पता होगा कि करीमुद्दीन ने साठ कवियों, साठ हिंदी के कवियों का वर्णन किया है, यह भी आपको पता होना चाहिए। शुक्ल ने इस ग्रंथ को कुछ नहीं कहा, बोला बड़ा वृत्त संग्रह, वह छोटा वृत्त संग्रह वो थोड़ा मोटो है, बाकी की खास बात इरमाया को नहीं, कोई विशेष बात इरमाया को नहीं। तो डॉक्टर किशोरी लाल गुप्त ने देखो गौरसद तौसीवाल जो इतिहास हो बिन्ने लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय हिंदू साहित्य का इतिहास नाम सु वार्ष्णेय बावन, वार्ष्णेय बावन कठों इलाहाबाद प्रकाशित करवायो। किशोरी लाल गुप्त ने सोरी की सोरी सोरी सत्तावन की सोरी सत्तावन सोरी सत्तावन सोरी सत्तावन सोरी सत्तावन सोरी सत्तावन सेंगर संवत सात सौ सत्तर विक्रम संवत नहीं पढ़ा था, ऐसे ही याद कर लो, पुष्य पुंड वगैरह। तो किशोरी लाल गुप्त ने सत्तावन में ग्रियर्सन के ग्रंथ का हिंदी अनुवाद जो ये यहां पर जो है उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ सत्तावन नहीं है सर, उन्नीस सौ सत्तावन ही है क्या? आ, हो सकता है उन्नीस सौ सत्तावन, लेकिन ये कुछ किताबों में उन्नीस सौ छप्पन भी दिया हुआ है। मैं आपको बता दूं जो दिया हुआ है, कुछ किताबों में उन्नीस सौ छप्पन भी दिया हुआ है, जबकि ये सॉरी मेरी ट्रिक्स का, काफी लंबे समय से मैं पढ़ाता हूं, सत्तावन ही है। तो क्यों? क्योंकि ये गलती यूं हो जाती है कि जैसे मान लो मैंने नगेंद्र की किताब पढ़ी, मैंने नगेंद्र को फॉलो किया, उन्होंने बता दिया सत्तावन, फिर सर्वमान्य रूप से छप्पन बताया गया, तो यहां ये छोटी मोटी मिस्टेक हो जाती है सन। तो सन को लेकर मैं आपके डाउट रहने नहीं दूंगा। कैसे कि सन के मामले में एक किताब ऐसी है जो बहुत ऑथेंटिक है, उसके सन एकदम सौ परसेंट सत्य है और मैं उसी सन को फॉलो करूंगा, ठीक है। तो हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास नाम से किया, यानी जो किशोरीलाल गुप्त ने उन्नीस सौ सत्तावन में जो the modern vernacular literature of Hindustan का जो अनुवाद किया था वो किस नाम से किया था? हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास। किस नाम से किया था? हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास, और इसका प्रकाशन वाराणसी से। जबकि गौरसद तौसी के जो इतिहास का अनुवाद किया था हिंदू साहित्य का इतिहास नाम से लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने उन्नीस सौ बावन में, वो कहां से किया था? वो इलाहाबाद से करवाया था। और ये कहां से हुआ था? वाराणसी से हुआ था। कहां से हुआ था? वाराणसी से हुआ था। इसके बाद इनके बारे में और देखिए, इन्होंने the linguist survey of India, the linguistic survey of India, भाषाई भारतीय भाषाओं का सर्वेक्षण, ये भी इन्हीं की रचना है। और तुलसी का वैज्ञानिक अध्ययन, ये भी गौरसद तौसी की रचना है। तुलसी पर इन्होंने सर्वाधिक निबंध लिखने वाले जो थे वो, सॉरी गौरसी नहीं है, ग्रियर्सन है, ठीक है ना। तुलसी के वैज्ञानिक अध्ययन भी ग्रियर्सन की है और ग्रियर्सन ने ही तुलसी पर बारह निबंध लिखे और इन बारह निबंधों को जो सबसे पहले वाचन किया था वो प्राच्य विद्या संस्थान वियना, जो कि ऑस्ट्रिया में है, ऑस्ट्रिया, वहां से किया गया था। प्राच्य विद्या विशारद सभा वियना द्वारा इसका वाचन किया गया था। ग्रियर्सन ने भक्ति काल को ईसाइयत की देन कहा है। देखो, इन्होंने भक्ति काल को स्वर्ण काल कह दिया, इन्होंने चारण काल आदि काल को कह दिया, इन्होंने अंग्रेजी द्वारा आविष्कृत भाषा हिंदी को कह दिया, इन्होंने इसको ईसाइयत की देन कह दिया। ऐसे ही हम आगे पढ़ेंगे कि आ, मतलब इसको अरबों की, सॉरी हाँ, अरबों की देन किसने कहा है, भक्ति काल को अरबों की देन, तो वो ताराचंद ने कहा है। ठीक है, हम आगे जैसे जैसे बढ़ेंगे मैं बहुत बढ़िया बढ़िया चीजें बताऊंगा। तो ईसाइयत की देन कहा है। इसके दोष क्या हैं? इसके दोष हैं काल विभाजन में कमी, क्योंकि वैज्ञानिकता का आपने ग्यारह कालों में बांट दिया, चौदहवीं शताब्दी के बारे में कुछ कहा ही नहीं। ठीक है, चारण काल के बाद में सीधा पंद्रहवीं शताब्दी, फिर जायसी आ गया, फिर ब्रज आ गया, ब्रज के बाद में तुल, तुलसी आ गया, तुलसी के बाद में वापस मुगल आ गए, मुगल के बाद में फिर तुलसीदास, फिर आ गए कौन, रीतिकाल, रीतिकाल के बाद में फिर महारानी, महारानी के बाद में विक्टोरिया, विक्टोरिया के बाद में इस तरह से चलता है। तो अध्यायों की संख्या बहुत अधिक दे दी, सत्रह ग्रंथों का सहयोग लेकर प्रमाणिक बनाने की कोशिश की गई है। तो आपको इस, इस ग्रंथ को हम कैसे बढ़िया मान ले, तो देखते हैं ये क्लास कितनी, एक बारह की हो गई, लेकिन कोई बात नहीं, आज की क्लास थोड़ी बड़ी दे देते हैं ताकि थोड़ा सा। मिश्र बंधु, मिश्र बंधु, इन मिश्र बंधुओं ने, मिश्र बंधु, लेकिन मुझे लग रहा है कि ये क्लास ज्यादा हो जाएगी, मैं आज आज मिश्र बंधु तक यहीं तक करवाऊंगा, बस थोड़ा सा, ठीक है, आज यहीं हम एंड करेंगे। मिश्र बंधु विनोद नाम से इतिहास ग्रंथ की रचना चार भागों में की है। कितने भागों में? चार। और ये बहुत बढ़िया तरीका है। मिश्र बंधुओं के तीन तेरह हो गए, चार चौंतीस हो गया। इसको याद रखने का तरीका तीन तेरह चार चौंतीस। तीन थे ये, श्याम बिहारी, सुखदेव बिहारी, गणेश बिहारी। श्याम बिहारी, सुखदेव बिहारी, गणेश बिहारी। इस ग्रंथ के प्रथम तीन भाग तेरह में, चौथा भाग चौंतीस में। सिंपल सी है। इन्होंने लगभग पांच हजार कवि यानी चार हजार पांच सौ इक्यानवे कवियों का समावेश किया है अपने इस ग्रंथ में। और इन बंधुओं ने कवियों को प्रमाणिक जीवन वृत्त भी दिया। यह सबसे अच्छी बात है कि कवियों का प्रमाणिक जीवन वृत्त भी इन्होंने दिया है। शुक्ल ने स्वीकार किया है कि कवियों के परिचयात्मक विवरण, देखिए बहुत बड़ी बात है, रामचंद्र शुक्ल ने जो कवियों का परिचय दिया है वो किस ग्रंथ से लिया है? वो मिश्र बंधु विनोद से लिया है, क्योंकि मिश्र बंधु विनोद ग्रंथ जो है उसमें प्रमाणिक जीवन वृत्त दिया है और रामचंद्र शुक्ल ने वहीं से कॉपी पेस्ट किया है, मिश्र बंधु विनोद से लिया। और देखो कॉपी पेस्ट करना बुरी बात नहीं है, उन्होंने वहां से लिया तो तुरंत बोल भी दिया भाई मैं वहां से ले रहा हूं क्योंकि मुझे वहां से ही लगा, तो इसमें कोई गलत बात नहीं होती, ठीक है। मिश्र बंधुओं ने इसमें तुलनात्मक पद्धति का बहुत बढ़िया बता रहा हूं, मिश्र बंधुओं ने इसमें तुलनात्मक पद्धति का अनुसरण करते हुए कवियों की श्रेणियां बनाने का प्रयास किया है। यानी कि, किस टाइप से कवियों की श्रेणियां बनाने का प्रयास किया है, यह बहुत बड़ी बात है मिश्र बंधुओं द्वारा, ठीक है ना। देखते हैं अब आगे पढ़ें या नहीं पढ़ें आचार्य वैसे है तो थोड़ा ही, नहीं थोड़ा तो नहीं है।
हम्म, थोड़ा तो नहीं है, ठीक है। तुलनात्मक पद्धतियों का अनुसरण करते हुए कवियों की श्रेणियों का बनाने का प्रयास किया है। चलो थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, पढ़ लें क्या थोड़ा सा, बस ज्यादा नहीं है, थोड़ा सा है। देखिए हिंदी नवरत्न कवियों का वर्णन, ये हिंदी नवरत्न व कवियों का वर्णन ये भी किसकी है? मिश्र बंधु की रचना है। और नव कवियों में कौन कौन शामिल है? देखिए ये दोनों तो हो गए भक्ति काल के, हो गए भक्ति काल के, और ये हो गए, ये हो गए रीति काल के। किसके हो गए? रीति काल के। एक ये भक्ति काल का और यहां पर भी है भक्ति का, और ये एक आदिकाल का। आदिकाल का एक, भक्ति काल के तीन, कितने हो गए? चार, और एक दो तीन चार और पांच, पांच रीति काल के हैं, ठीक है। तो ये नवरत्न है, इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी मिश्र बंधुओं ने, ठीक है। और शुक्ल ने इस ग्रंथ को बड़ा भारी वृत्त संग्रह कह दिया। देखो वृत्त संग्रह कौन से हैं? शिव सिंह सेंगर और गौरसद तौसी का। बड़ा वृत्त संग्रह कौन सा है? गौरसद ग्रियर्सन का। और बड़ा भारी वृत्त संग्रह कौन सा है? मिश्र बंधुओं का। शुक्ल ने मिश्र बंधुओं को परिश्रमी संकलन करता कहकर पुकारा है। बोला है परिश्रमी, इतना, इतनी मेहनत किसी ने नहीं की होगी, यानी है यह क्या? परिश्रमी संकलन करता है। नेक्स्ट आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास, इसके बारे में कहा जाता है कि ये 1927 ईस्वी, लेकिन शुक्ल ने नागरिक प्रचारणी सभा द्वारा हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित करवाया। देखिए ये बहुत बड़ी बात है, ये लिखा तो 1927 में था, लेकिन नागरी प्रचारणी सभा द्वारा हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में इसे उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित करवाया गया था। भूमिका के रूप में इसका नाम था, जब ये भूमिका के रूप में छपा था तब इसका नाम था हिंदी साहित्य का विकास। बाद में पुस्तक रूप में जब छपा तो इसका नाम क्या हुआ था? हिंदी साहित्य का इतिहास। इन्होंने विधेयवादी पद्धति को अपनाया, ये हम पढ़ के आ चुके हैं। ये प्रकाशित कहां से हुआ? नागरिक प्रचारणी सभा काशी द्वारा हुआ था। इनका सहयोग करने वाले थे बाबू श्याम सुंदर दास, रामचंद्र वर्मा, केदारनाथ पाठक ने आधुनिक काल में काफी सहयोग किया था। जो केदारनाथ पाठक हैं, आधुनिक काल लिखने में केदारनाथ पाठक का सहयोग है, जबकि इसके सहयोगकर्ताओं में बाबू श्याम सुंदर दास और रामचंद्र वर्मा है, ठीक है। और फिर देखिए एक हजार कवियों का जीवन चरित्र, इसमें लगभग एक हजार कवियों का जीवन चरित्र आपको देखने को मिलेगा। कवियों की संख्या की अपेक्षा सबसे बहुत अहम बात बता रहा हूं कि कवियों की संख्या के बजाय रामचंद्र शुक्ल ने उनका साहित्यिक मूल्यांकन क्या है, साहित्य की दृष्टि से वो कितने इंपॉर्टेंट है, इस बात को तवज्जो दी है। और शुक्ल जी ने प्रवृत्ति मूलक, जो रामचंद्र शुक्ल ने जो इतिहास लिखा है वो किस टाइप का इतिहास है, वो प्रवृत्ति मूलक इतिहास है। समझ रहे हो आप? अभी ये सर ये प्रवृत्ति मूलक क्या है, अभी आगे आएगी चीज ये कि जो अभी एक प्रश्न आया था संस्कृत विभाग Sethindgrade के अंदर कि कर्ता काल के आधार पर कौन सा नामकरण है या नहीं है, ये उस टाइप से चीजें हैं। मैं नोट्स में ये चीज पहले से थी। जो मैं बता दूं, एक स्टूडेंट है, आज ही फोन आया था, आज पहली क्लास है, उन, डेढ़ सौ में से 150 काट कुटा के सही हैं, 150 में से 140। अब क्लास लंबी होगी ना तो अब मेरा भी थोड़ा माइंड क्या इधर उधर हो रहा है। 150 में से 140 क्वेश्चन राइट है। ये है मेरे नोट्स का जो फीडबैक, और बहुत बढ़िया फीडबैक है, आगे भी मिलेगा। तो प्रवृत्ति मूलक इतिहास लिखा था रामचंद्र शुक्ल ने, प्रवृत्ति मूलक इतिहास लिखा, विधेयवादी पद्धति अपनाई थी, हिंदी सप्तसागर की भूमिका के रूप में छपा था, नागरी प्रचारणी सभा काशी द्वारा प्रकाशित हुआ था, बाबू श्याम सुंदर दास और रामचंद्र वर्मा ने सहयोग किया था। आधुनिक काल लिखने में केदारनाथ पाठक का सहयोग मिला था। 1000 कवियों का जीवन चरित्र वर्णन है, इन्होंने कवियों की संख्या की अपेक्षा जो साहित्यिक मूल्यांकन है उसको इंपॉर्टेंस दी है, ठीक है। और इसमें कवियों के जीवन परिचय को उतना महत्व नहीं दिया जितना उनकी रचनाओं को। बिल्कुल कवियों का जीवन परिचय कैसा ही रहा हो, उनका जीवन कैसा रहा उससे कोई इंपॉर्टेंट नहीं, उस कवि की रचना कितनी अच्छी है इस बात पर जोर दिया, यानी उस कवि की साहित्यिक मूल्यांकन पर जोर दिया। साहित्य बढ़िया है इसका मतलब वो कवि भी कैसा है, बहुत बढ़िया है, इस बात पर जोर दिया था। इस रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखे गए इतिहास को प्रथम वैज्ञानिक, प्रथम प्रमाणिक, आलोचनात्मक, क्रमबद्ध, सर्वोत्कृष्ट इतिहास ग्रंथ कहा जाता है। देखिए एक ही ग्रंथ के बारे में सबसे हिंदी साहित्य का प्रथम वैज्ञानिक इतिहास बताओ रामचंद्र शुक्ल, प्रथम प्रमाणिक रामचंद्र शुक्ल, प्रथम आलोचनात्मक रामचंद्र शुक्ल, प्रथम क्रमबद्ध रामचंद्र शुक्ल, प्रथम सर्वोत्कृष्ट रामचंद्र शुक्ल। मजा आ जाएगा। नोट्स क्या है, क्रीम है ये। दोष तुलसी के प्रति उनका मोह कबीर के प्रति अन्याय करवा गया। बिल्कुल तुलसी के इतने, रामचंद्र शुक्ल तुलसी के भगत, कबीर कोई नजरअंदाज कर दिया। तुलसी के प्रति उनका मोह कबीर के प्रति अन्याय करवा गया। ये परिभाषा कौन के, ये बात कौन बोलता है? एचपीडी कहते हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी कहते हैं कि कबीर को एकदम नजरअंदाज कर दिया रामचंद्र शुक्ल ने, ये बात बहुत गलत थी। उन्नीस सौ उनतीस में यह ग्रंथ लिखा गया, तब से अब तक शुक्ल जी की कुछ मान्यताओं में परिवर्तन आया है और 1940 में इसका परिवर्तित और संशोधित संस्करण निकला था। कब निकला था? 1940 में। तो ये बात है रामचंद्र शुक्ल के बारे में। अब है डॉक्टर रामकुमार वर्मा। देखो मैं थकता नहीं हूं तो आपको भी थकना नहीं है, मैं जितनी क्लास लूं उतनी लेनी है, ठीक है। रामकुमार वर्मा, इन्होंने हिंदी साहित्य का इतिहास दो भागों में प्रकाशित करने की योजना बनाई थी। प्रथम भाग 1938 से भक्ति काल तक था, प्रथम भाग 1938 में था और ये भक्ति काल तक था, दूसरे भाग का प्रकाशन ही नहीं हो सका, ठीक है ना। तो प्रथम भाग मतलब कुल मिलाकर इन्होंने 1938 में लिखा था हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास, और कहां तक लिखा? भक्ति काल तक ही लिखा था। रीति काल से आगे दूसरे भाग में छपवाना चाहते थे लेकिन वो छप नहीं सका। ग्रंथ का नाम हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास।
हजारी प्रसाद द्विवेदी के बारे में है कि शुक्ल के बाद किसी अन्य विद्वान की मान्यताओं को हिंदी जगत में अगर नतमस्तक होकर स्वीकार किया गया तो वो यही थे। कौन थे? यही थे। कौन थे? यही हजारी प्रसाद द्विवेदी। इन्होंने आदिकाल का जितना सुंदर लेखन किया उतना और किसी ने नहीं किया। तीन पुस्तकें हैं जो अभी मैं थोड़ी देर पहले बता के आया हूं। हिंदी साहित्य की भूमिका 1940, पद्धति की दृष्टि से यह इतिहास ग्रंथ नहीं है, ध्यान रखना। हजारी निम्न में से कौन सा इतिहास ग्रंथ नहीं है, और वहां पर आपको यह भी मिलेगा हिंदी साहित्य की भूमिका, तो याद रखना यह इतिहास ग्रंथ नहीं है पद्धति की दृष्टि से। इनके इतिहास ग्रंथ में ये दो ही शामिल होते हैं, हिंदी साहित्य का उद्भव विकास और हिंदी साहित्य का आदिकाल, जो कि उन्नीस सौ बावन में लिखे गए हैं। रामचंद्र शुक्ल ने आदिकाल को वीर गाथा काल माना है, लेकिन हजारी प्रसाद द्विवेदी ने उसे आदिकाल कहकर संबोधित किया है। रामचंद्र शुक्ल ने तो वीर गाथा काल कहा है, जबकि हजारी प्रसाद द्विवेदी ने उसे आदिकाल कहकर संबोधित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुछ अन्य महत्वपूर्ण ग्रंथ। तो ये हमने पढ़ लिया अभी, हिंदी साहित्य का वृहद इतिहास नागरिक प्रचारणी सभा काशी द्वारा 16 खंडों में प्रकाशित। ये भी आप कहीं ना कहीं 18 खंड पढ़ेंगे, ठीक है ना, ये भी आप कहीं ना कहीं 18 खंड पढ़ेंगे। तो ये जो छोटी मोटी चीजें आप, आपको लग रहा है गलत, गलत नहीं है, ये किताबों के विरोधाभास है। और मैं एक एक विरोधाभास क्लियर करूंगा। सर कैसे करोगे? मैं करूंगा जब टेस्ट होगा तब ये जितने भी डाउट्स वाले क्वेश्चन तो पक्के दूंगा, ताकि आपके एक बार गलत होंगे ना तो दूसरी बार सही होंगे कि 16 है या नहीं। जैसे राम नरेश त्रिपाठी की जो कविता कौमुदी, कविता कौमुदी राम नरेश त्रिपाठी की है ना, कितने भागों में इस तरह से क्वेश्चन आते हैं। धीरेन्द्र का है हिंदी साहित्य, डॉक्टर धीरेन्द्र का है हिंदी साहित्य, डॉक्टर नगेंद्र की रीति काव्य की भूमिका और हिंदी साहित्य का वृहद इतिहास ये हम पढ़ के आ चुके हैं। वैज्ञानिक इतिहास गणपति, भाई गणेश जी का सर, मनुष्य के हाथी का सर लगाने का जो विज्ञान था वो उस समय भी था, इसका मतलब वैज्ञानिक इतिहास गणेश जी का है, ठीक है। और विश्वनाथ, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र हिंदी साहित्य का अतीत, आपको अतीत जानना है तो विश्व का अतीत जानो। हिंद, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र हिंदी साहित्य का अतीत, हिंदी साहित्य का अतीत, हिंदी, ये मिश्र है ना, सिंह नहीं है, मिश्र होना चाहिए हिंदी, ठीक है। विश्वनाथ प्रसाद हिंदी साहित्य का अतीत। परशुराम चतुर्वेदी उत्तरी भारत की संत परंपरा, परशुराम चतुर्वेदी का है उत्तरी भारत की संत परंपरा। मोतीलाल मेनारिया के तीन ग्रंथ है, तीनों ही राजस्थानी नाम से हैं, राजस्थानी भाषा और साहित्य, पिंगल साहित्य, साहित्य की रूपरेखा, याद रखना इन तीनों को, राजस्थानी नाम से एक के ही है सिर्फ मोतीलाल मेनारिया। और उसके बाद नलिन विलोचन दर्शन, नलिन विलोचन दर्शन, विलोचन दर्शन, विलोचन दर्शन, राहुल सांकृत्यायन हिंदी काव्य धारा, सुमन राजे आधा इतिहास, बच्चन सिंह दूसरा इतिहास, और अभी ये अतीत हम पढ़ के आई हैं, ठीक है। और मैंने आपको बताया था परिचयात्मक इतिहास किसका था, भगीरथ मिश्र का था। वैसे ही मैंने आपको एक बताया था मुसलमान कवि गंगा प्रसाद का था, बताया नहीं था, बताया। एक वो नारी जो नहीं, हिंदी साहित्य की, हिंदी साहित्य और 20वीं शताब्दी, हिंदी साहित्य और 20वीं शताब्दी, ये किसका था? ये था नंद दुलारे वाजपेयी का शताब्दी। ये किसका था? नंद दुलारे वाजपेयी का था। ऐसे उद्भव विकास उदय नारायण तिवारी का था, था नहीं था? एक वो नारी वाला कौन था? ओझल नारी का इतिहास, ओझल नारी नीरजा माधव, ओझल नारी वाला जो था वो था नीरजा माधव, मैं बता के आया हूं अभी, ठीक है। तो ये दोस्तों आज की पहली क्लास, और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये क्लास जो है वो बहुत अच्छी लगी होगी, आनंद आया होगा। और इस तरीके से हमें पढ़ना चाहिए और बाद में टॉपिक खत्म होते टेस्ट लेने चाहिए या फिर सीधी टेस्ट सीरीज हो। कृपया करके अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और टेलीग्राम चैनल जो NDC क्लासेस है, आप देख सकते हैं टेलीग्राम चैनल NDC क्लासेस, इसको जरूर जरूर ज्वाइन करें आप लोग, ठीक है ना, इसको जरूर ज्वाइन करें, ये इंपॉर्टेंट है NDC क्लासेस, क्योंकि सारे नोट्स पीडीएफ वगैरह जो भी कुछ मैटर मिलेगा वो यही मिलेगा। लेकिन hindipoint एप्लीकेशन को भी आप लोग जरूर डाउनलोड करें, क्योंकि टेस्ट सीरीज सारी यही होगी, यहां पर भी टेस्ट होंगे टॉपिक खत्म होने पर। लेकिन जो ये स्टार्टिंग में आपने देखा होगा 30 पेपर की टेस्ट सीरीज है, वो पूरी hindipoint एप्लीकेशन पर ही होगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद, टेक केयर और शुभ दिन।